Good evening, welcome to Bihar Adda 24/7। आप सभी लोगों का बिहार अड्डा 24/7 के यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। सब लोग फटाफट हमारे साथ जुड़ जाइए। मैं देख पा रहा हूँ मेरे साथ कई बालक जुड़ चुके हैं, बहुत अच्छे, सभी लोग जुड़िए। जोली राय भी हमारे साथ जुड़ गई, पिंटू कुमार यादव, गुड़िया, और इसके साथ साथ आकाश भी हमारे साथ जुड़े हैं। जितने लोग जुड़े हैं वो बालक सभी लोग क्या करिए, क्लास को शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आ सकें और क्लास को बेहतर ढंग से शुरुआत की जा सके। ज़रा एक बार हमें ये कमेंट करके आप लोग बता दीजिए, क्या मैं ऑडिबल हूँ, आप मुझे सुन पा रहे हो, मतलब ऑडियो और वीडियो सब कुछ क्लियर है। इसके साथ साथ कुछ बातें हैं जो आप लोगों को बता दें। यहाँ पे अगर आप लोगों ने अभी तक अड्डा 24/7 ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है तो इसे ज़रूर इंस्टॉल कीजिए। यहाँ पे आप सभी लोगों को मिलता है वेरी वेरी रवीना, तो यहाँ पे आप सभी लोगों को बहुत सारी चीज़ें फ्री में मिलती, जैसे करंट अफेयर्स है, सब्जेक्ट वाइज क्विजेज है, डेली क्विजेज है, मैगजीन है, पावर कैप्सूल है, ये सब फ्री में अवेलेबल होता है। और अड्डा का पावर कैप्सूल एक ऐसा कैप्सूल है जो समझ लीजिए रामबाण इलाज है, इसका तो कोई तोड़ ही नहीं है। और दूसरी चीज़ यहाँ पे अगर हम देखें तो ये है बिहार अड्डा 24/7 के यूट्यूब चैनल पे आप हमें देख पा रहे हो। ये बिहार एग्ज़ाम के लिए वन स्टॉप सोल्यूशन है, जहाँ पर आप सभी लोगों को बिहार से संबंधित जितनी भी तैयारी होती हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पे तैयारी कराई जाती है, चाहे बिहार एसएससी हो, चाहे बिहार शिक्षक भर्ती हो, चाहे बिहार पुलिस हो, चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो, आपको इस चैनल पे सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। ह्यूमन एनाटॉमी हम लोग पढ़ रहे हैं। ह्यूमन एनाटॉमी में कल हमने डिजीज़ को शुरू किया था, डिजीज़ के बारे में पढ़ेंगे, फिर हम लोग डिजीज़ के प्रिवेंशन के बारे में भी पढ़ेंगे। प्रिवेंशन का मतलब डिजीज़ का मैनेजमेंट क्या होता है। डिजीज़ को दो तरीके से ट्रीट किया जा सकता है। एक तो हम ट्रीट कर सकते हैं किसके थ्रू, एज अ मेडिसिन। दूसरा क्या होता है, फर्स्ट एड होता है। फर्स्ट एड का मतलब प्राइमरी जो क्या कहते हैं उपचार होता है, उसके बारे में भी बताएंगे, उससे क्वेश्चन लाएंगे। उसके बाद आपका प्रिवेंशन पे होगा, मैनेजमेंट पे होगा, सारी चीज़ों पे एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो अभी हम लोग डिजीज़ की ओर चल रहे थे, तो डिजीज़ में आज का अगला जो कुछ टॉपिक है उसी से क्वेश्चन है। सभी लोग इसका फटाफट आंसर बताना शुरू कर दीजिए। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि डेंगू, डेंगू बुखार हेतु प्रयोग होने वाला चिकित्सीय परीक्षण कौन सा है। तो बताओ भैया, डेंगू बुखार के लिए कौन सा चिकित्सा परीक्षण में टेस्ट किया जाता है। सभी लोग इसका आंसर फटाफट सभी लोग बताइए।
जोरदार तरीके से। एक सेकेंड बालक, फटाफट आंसर बताना शुरू करिए कि डेंगू के बुखार में कौन सा परीक्षण किया जाता है। तो डेंगू के बुखार की अगर बात करें तो कौन सा परीक्षण होता है, सब लोग बताओ बालक, डेंगू के बुखार में कौन सा परीक्षण किया जाता है। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी फटाफट सब लोग आंसर बताना शुरू करिए बालक, ताकि हम आप लोगों से को और बेहतर ढंग से चीज़ों को बता सकें। जल्दी जल्दी बताइए फटाफट। बहुत अच्छे। डेंगू के बुखार में अगर देखें कौन सा परीक्षण होता है, तो डेंगू के बुखार में देखो बच्चा, यहाँ पे कुछ लोग बता रहे हैं वाइडल टेस्ट कराया जाता है। वाइडल टेस्ट जो होता है डेंगू फीवर में कभी भी वाइडल टेस्ट नहीं होता है। वाइडल टेस्ट उसका किया जाता है। जय हिंद। वाइडल टेस्ट की जब हम बात करते हैं तो ये बच्चा टाइफाइड में होता है। जब किसी को टाइफाइड होता है तो उसके लिए जो टेस्ट कराया जाता है वो कौन सा टेस्ट होता है, वो होता है वाइडल टेस्ट। वाइडल टेस्ट जो है ये टाइफाइड टेस्ट जैसा होता है। एलिसा टेस्ट की अगर बात करें तो ये बच्चा एड्स में होता है। किस में होता है? एड्स। एड्स में एलिसा टेस्ट होता है। यहाँ पे टर्निक्विट टेस्ट जो लिखा है, टर्निक्विट टेस्ट ये बच्चा ऐसा टेस्ट है जो डेंगू में कराया जाता है। तो डेंगू की अगर हम बात करें तो टर्निक्विट टेस्ट जो होता है इसका टेस्ट कराया जाता है टर्निक्विट का। डेंगू में बेसिकली अगर हम देखते हैं तो डेंगू का जो वायरस होता है, इस वायरस की अगर हम बात करें तो ये सबसे ज़्यादा हमारे शरीर में जो प्लेटलेट्स होती हैं उनको खाने का क्या करता है, काम करता है। प्लेटलेट्स को खाने का क्या करता है, काम करता है। और डेंगू वायरस के लिए मादा मच्छर ही रिस्पॉन्सिबल होता है, यानी कि मादा मच्छर जो है वही डेंगू को फैलाने में काम करता है। अगला सवाल है बालक आप लोगों के स्क्रीन पे, सभी लोग फटाफट आंसर बताइए। अगला सवाल क्या है, लिखा है कि इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राम निम्नलिखित में से किसकी निगरानी के लिए उपयोग होता है। इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राम की अगर हम बात करें तो निम्नलिखित में से किसकी निगरानी में प्रयुक्त होता है। प्रणाम भैया प्रणाम। तो यहाँ पे अगर देखें इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राम निम्नलिखित में से किसकी निगरानी के लिए उपयोग होता है, सब लोग बताइए। EEG is used in a mono monitoring of, तो ईईजी किसको मॉनिटर करता है, जल्दी जल्दी बताओ भैया। प्रणाम भैया प्रणाम, बहुत अच्छे। जल्दी जल्दी बताइए ईईजी जो है वो किसको मॉनिटर करने का काम करता है, सभी लोग आंसर बताओ बालक। तो ईईजी की अगर बात करें तो किसको मॉनिटर करता है, बहुत अच्छे।
तो ईईजी की अगर बात करें तो इसका आंसर क्या होगा? बहुत अच्छे। यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर जो होगा वो क्या होगा? मस्तिष्क होगा। क्या आंसर होगा? मस्तिष्क। यानी कि ब्रेन की जब हम बात करते हैं तो ब्रेन से, ब्रेन का टेस्ट जो होता है वो ईईजी के थ्रू कराया जाता है। आप सभी को पता होगा कि ब्रेन, जब कोई चोर होता है, रेपिस्ट होता है, तो उसकी ब्रेन मैपिंग भी होती है। अब ब्रेन मैपिंग की जब हम बात करते हैं तो ब्रेन मैपिंग किसके थ्रू की जाती है? तो ब्रेन मैपिंग की अगर हम बात करें तो ब्रेन मैपिंग जो होती है वो भी किसके थ्रू होती है? उसमें भी ईईजी का इस्तेमाल किया जाता है। एक होता ईईजी, दूसरा होता ईसीजी। ईसीजी की जब हम बात करते हैं तो इसका बच्चा फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। क्या इसका फुल फॉर्म होता है? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ की जब हम बात करें तो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ जो है, यहाँ पे अगर इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ की बात अगर हम करें तो ये बच्चा इससे क्या किया जाता है, किसकी जांच होती है? तो इससे हार्ट की जांच होती है। हार्ट यानी कि हृदय की। जब किसी व्यक्ति के हृदय में किसी भी प्रकार की अगर कोई खराबी आती है तो किसकी कौन सी जांच होती है? ईसीजी कराया जाता है। अगला सवाल है, लिखा है क्षय रोग के परीक्षण हेतु तो विशिष्ट टेस्ट होता है। क्षय रोग जब किसी व्यक्ति को होता है तो कौन सा टेस्ट होता है? सभी लोग इसका आंसर बालक लोग फटाफट बताइए। क्षय रोग, तो क्षय रोग की अगर बात करें कौन सा टेस्ट होता है? बहुत अच्छे, जल्दी जल्दी भाई आप लोग आंसर बताइए। और सभी लोग एक काम करिए कि जितने लोग जुड़े हैं वो सभी लोग थम्स अप वाला बटन दबा के अपना अपना अटेंडेंस को जरूर लगा दीजिए ताकि आपका अटेंडेंस प्रॉपर रूप से लग चुके। तो यहाँ पे लिखा है कि रॉबर्ट टेस्ट होता है, वाइडल टेस्ट होता है, कान टेस्ट होता है, मॉन्टेक्स टेस्ट होता है। यहाँ पे अगर देखें तो आप सभी लोगों को पता होगा, यहाँ पे इसकी अगर बात करें तो रॉबर्ट टेस्ट जो है, रॉबर्ट टेस्ट केवल कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है। रॉबर्ट टेस्ट में यहाँ पे इसका कोई ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बच्चा होगा मॉन्टेक्स टेस्ट। क्या होगा? Mantoux test. Bachelor degree, master degree with minimum 45 as per NCTE norms with the BEd apply कर सकते हैं क्या सर? बीएड नहीं, बीपीएड अप्लाई कर सकते हैं। क्या? बीपीएड। ठीक, अगर yoga का कोई डिप्लोमा है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, स्पेसिफिक डिप्लोमा होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर देखें तो मॉन्टेक्स टेस्ट होता है टीबी के परीक्षण में। अब क्षय रोग जो है इसी को तपेदिक भी कहा जाता है। इंग्लिश वाला अगर पढ़ोगे तो टीबी आपको समझ में आएगा। तो क्षय रोग भी कहते हैं, तपेदिक भी कहते हैं, टीबी भी कहते हैं। और इसमें मॉन्टेक्स टेस्ट का क्या किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है।
रॉबर्ट के बारे में आपको बता दें, रॉबर्ट कोच साहब जो थे इन्होंने सबसे पहले टीबी जो होता है वो एक बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है। अगर टीबी की बात करें तो ये किससे होता है? ये बैक्टीरिया से होता है। अब आपसे पूछता है कि कौन से बैक्टीरिया से होता है, तो इसके बैक्टीरिया की अगर बात करें तो इसके बैक्टीरिया का नाम है माइक्रोबैक्टीरियम, माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। ये भैया इसके बैक्टीरिया का क्या नाम है? नाम है ट्यूबरक्लोसिस। अब जो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस है इसकी अगर बात करें तो इसकी खोज जो की थी वो बच्चा रॉबर्ट कोच ने साहब ने की थी। किसने किया था? रॉबर्ट कोच साहब जो थे उन्होंने इसको क्या किया था? डिस्कवर किया था। रॉबर्ट कोच ने डिस्कवर करने के कारण अगर हम देखें तो रॉबर्ट कोच ने डिस्कवर किया था, इसलिए अगर हम देखें तो यहाँ पे रॉबर्ट कोच ने डिस्कवर किया था, इसलिए क्षय रोग के परीक्षण हेतु तो इसलिए रॉबर्ट कोच जो है वो टेस्ट नहीं होता है। अगर इसके बैक्टीरिया की खोजकर्ता के रूप में पूछा जाए तो आंसर क्या हो सकता है? सही हो सकता है। लेकिन जब खोजकर्ता के रूप में पूछा जाए तो आंसर नहीं होगा। अगला सवाल क्या है? अगला सवाल है, लिखा है आप लोगों के स्क्रीन पे, लिखा निम्नलिखित में से कौन सी औषधि बुखार को कम कर सकती है? यानी कि बुखार को कम करने वाली औषधि बच्चा कौन सी होती है? सभी लोग फटाफट आंसर बताना शुरू कर दीजिए, जल्दी जल्दी बताइए। तो ऑप्शन है एनाल्जेसिक्स होती है, ऑप्शन है एंटीपायरेटिक्स होती है, या ऑप्शन है एंटीबायोटिक्स होती है, ऑप्शन है ट्रांसक्वाइलाइजर होती है। तो इसकी अगर बात करें तो इसका आंसर बालक क्या होगा? जल्दी जल्दी बताओ सभी लोग बालक फटाफट, इतना धीमे धीमे क्यों बोलते हो? जल्दी जल्दी आंसर बताने को बालक। बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर फोर का सबसे पहला सही जवाब अगर हम देखें तो किसका आंसर होगा? गुड़िया, गुड परफॉर्मेंस। देखो बहुत सिंपल सा सवाल है, इस सवाल की अगर बात करें तो सवाल में ही आंसर लिखा हुआ है। थोड़ा क्या होता है इसलिए अपनी नज़रें को क्या होता कहते हैं ना चौकन्ना होकर, अगर पेपर आप देने गए हो तो पेपर में बेसिकली ज़रूरत होती कि हमें चौकन्ना रहने की। जितना ज़्यादा हम चौकन्ना रहेंगे उतना ज़्यादा सब काम अच्छा होता है। तो चौकन्ना रहने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। अगर आप चौकन्ना रहते हो तो बेस्ट वहाँ पे रिस्पांस मिलेगा। तो यहाँ पे देखो चौकन्ना अगर रहे तब भी इसका आंसर क्या कर ले जाओगे, सही कर ले जाओ। यहाँ पे पहला है एनाल्जेसिक्स। एनाल्जेसिक्स के बारे में हमने बता, बताया था। एनाल्जेसिक्स जो होता है ये प्रिवेंशन में इस्तेमाल किया जाता है किसी भी दर्द के, यानी कि अगर किसी भी प्रकार का दर्द हो रहा है तो उसके प्रिवेंशन में हम इस्तेमाल करते हैं किसका, तो उसके प्रिवेंशन में इस्तेमाल करते हैं एनाल्जेसिक्स का। तो ये एक दर्दनाशी दवा होती है। दूसरी चीज़ यहाँ पे साफ-साफ लिखा ज्वरहारी। ज्वर का मतलब क्या होता है? ज्वर का मतलब होता है बुखार, यानी कि जो ज्वर को हरण करने वाली हूँ उनको हम क्या कहते हैं, ज्वरहारी कहते हैं।
दूसरी चीज़, अब ज्वरहारी की अगर बात करें तो ये बच्चा पैरासीटामोल होता है। ये आप सब लोगों ने सुना होगा, पैरासीटामोल ले आओ, जब फीवर आता तब लेकर आते हो। तो ये एक एंटीबायोटिक्स है। एंटीबायोटिक क्या होती हैं? एंटीबायोटिक उन दवाओं को कहा जाता है जिनको अगर हम बात करें बेसिकली एंटीबायोटिक उन दवाओं को कहा जाता है जो मुख्य रूप से अगर हम देखें एंटीबायोटिक जो होती हैं उनको अगर मुख्य रूप से हम देखें तो एंटीबायोटिक एंटीबैक्टीरियल होती हैं, यानी कि जो जीवाणुनाशी का काम करती हैं। क्या करती हैं? जीवाणुनाशी के रूप में क्या करती हैं? काम करती हैं। ट्रांसक्वाइलाइजर प्रशांतक की अगर बात करें तो ये बेहोशी के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, मूर्छा देने में इस्तेमाल किया जाता है। अगला सवाल क्या है भैया? अगला सवाल है निम्नलिखित में से प्रति सूक्ष्मजीवी औषधियों में से कौन सी यक्ष्मा और कुष्ठ दोनों की चिकित्सा के लिए प्रयुक्त किया जाता है? देखो भाई, प्रिवेंशन से सवाल है, जल्दी जल्दी आंसर बताइए। तो यक्षमा से अगर बात करें तो यक्षमा से सब लोग बच्चा जितने लोग जुड़े हो हम सब कर दो फटाफट ताकि आपका अटेंडेंस क्या हो जाए, पूरा हो जाए। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर भैया क्या होगा? तो ऑप्शन की अगर बात करें, ऑप्शन है आइसोनाइज्ड है, आइसोनियाजिड है, या ऑप्शन है पी एमिनो सैलिसिलिक एसिड है, या स्ट्रेप्टोमाइसिन है, या रिफैम्प रिफैम्पिसिन है। तो इसकी अगर बात करें तो इसका आंसर बालक क्या होगा? जल्दी जल्दी इसका आंसर फटाफट बताने को। बहुत अच्छे। तो यहाँ पे अगर दे कौन सी इसमें पूछा गया कौन सी ऐसी औषधि है, कौन सी ऐसी दवा है जो मुख्य रूप से क्या की जाती प्रिवेंशन में, किसके प्रिवेंशन में? एक तो कुष्ठ रोग और दूसरा यक्षमा। यक्षमा जानते हो किसको कहा जाता है? यक्षमा की अगर बात करें, पिंटू कुमार यादव बहुत अच्छे, सब लोग बताओ आंसर बालक जल्दी जल्दी। तो यहाँ पे यक्षमा की अगर बात करते तो यक्षमा क्या होता है? यक्षमा टीबी को ही कहा जाता है। किसको कहते हैं? टीबी को ही यक्षमा कहते हैं। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर जो होगा वो क्या होगा भैया? इसका आंसर होगा पी एमिनोसैलिसिलिक एसिड। इसको शॉर्ट फॉर्म में ही डॉक्टर ज़्यादातर लिखते हैं, इसको पी ए एस डॉक्टर ज़्यादातर लिखते हैं। P A S, P A S doctor इसको क्या कहते हैं, लिखते हैं सैलिसिलिक एसिड होता है। ये एक ऐसी दवा है जो बच्चा अगर हम देखें जो इस्तेमाल किया जाता है ट्रीटमेंट ऑफ बोथ, किसमें बोथ? ट्यूबरक्लोसिस एंड लेप्रोसी। जब किसी व्यक्ति को ट्यूबरक्लोसिस और लेप्रोसी दोनों की समस्या होती है तो इनकी एक एथेंटिक अगर देखा जाए इनके लिए स्पेसिफिक दवाएं जो होती हैं वो कम पाई जाती हैं। इसलिए क्या किया जाता है इनके मैनेजमेंट में, यानी कि इनके प्रिवेंशन में, ट्रीटमेंट में जो दवाएँ इस्तेमाल होती हैं उन दवाओं की अगर हम बात करें तो वो पी Amino P amino salicylic acid होता है। तो पी एमिनो सैलिसिलिक एसिड का ही क्या किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है। सोनी कुमारी बताइए, देवी जी बोलो, यहाँ तक सबको बात समझ में आया है? बोलो सब लोग, यहाँ तक बात समझ में आ गई? एमपी पवन सिंह बोलो भैया, सबको यहाँ तक बात समझ में आ गया है? रोज जो आप लोगों की ये क्लास चलेगी, इसका जो टाइमिंग आप लोगों का रहेगा वो 9 से 11 रहेगा। इस बात को आप सभी लोग अपने दिमाग में सेट कर लेना। अगला सवाल है, लिखा है कि बीसीजी का टीका नवजात शिशु को कितने दिन के भीतर लगाना चाहिए? बीसीजी का टीका नवजात शिशु को कितने दिन के भीतर लगाना चाहिए? सभी लोग इसका आंसर बताइए। सर एग्जाम कब होगा प्लीज़ बता दीजिए। एग्जाम बालक मार्च में होगा, मार्च में। <clears throat> तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा, बताओ आंसर फटाफट। सुजात रावत बहुत अच्छे, हाँ बहुत अच्छे। हीरालाल जल्दी जल्दी आंसर बताइए। तो यहाँ पे अगर देखें तो ऑप्शन है बीसीजी का टीका कब लगाया जाता है, तो ऑप्शन है सिक्स मंथ के बाद, सेवन डेज के बाद, जस्ट आफ्टर द बर्थ या फोर्टी एट डेज के बाद। तो यहाँ पे अगर देखें इसका आंसर भैया क्या होगा, तो इसके आंसर की अगर बात करें तो इसका आंसर होगा just after the birth. BCG का टीका अगर किसी बच्चे को लगता है तो जब बच्चे का जन्म होता है, अब ऐसा नहीं है कि उधर क्या कहते हैं एक डॉक्टर क्या कहते हैं सुई लेकर खड़ा है, जैसे बच्चा निकले तुरंत उसे इंजेक्शन लगा दिया, ऐसा नहीं होता है। लगता जन्म के बाद ही है, लेकिन कोशिश किया जाता है चौबीस घंटे के अंदर, अड़तालीस घंटे के अंदर, बहुत ज़्यादा तो वीक के अंदर तो लगा ही देना चाहिए। तो बीसीजी का टीका जो होता है जस्ट आफ्टर द बर्थ, यानी कि जैसे बच्चे का जन्म होता है, जन्म के तुरंत बाद बच्चे को क्या किया जाता है, बीसीजी का टीका लगाया जाता है। यह बात क्लियर हो गई? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, हाँ गुड परफॉर्मेंस। और बीसीजी की अगर बात करें तो इसका फुल फॉर्म भी पूछ लेता है। बीसीजी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है bacillus, bacillus, bacillus Calmette Guerin, bacillus Calmette Guerin, bacillus Calmette Guerin. ये बच्चा क्या है, ये बीसीजी का फुल फॉर्म है, जो क्या किया जाता है, जन्म के तुरंत बाद किसी भी बच्चे को लगा दिया जाता है। कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है बालक, यहाँ तक बात समझ में आया? हाँ, तो ये समझ लीजिए। अगला सवाल है, जॉन सॉल्क किसकी खोज के लिए जाने जाते हैं? जॉन सॉल्क की अगर हम बात करें तो किसकी खोज के लिए जाने जाते हैं? ऑप्शन है चिकन पॉक्स वैक्सीन के लिए, ऑप्शन है कॉलरा वैक्सीन के लिए, ऑप्शन है पोलियो वैक्सीन के लिए, ऑप्शन है none of the, none of these के लिए। तो यहाँ पे अगर देखें तो ये इसका सही जवाब क्या होगा? <coughs> बताओ जल्दी जल्दी। Good evening, very very good evening. जल्दी जल्दी आंसर बताने को बालक। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? जॉन सॉल्क। जॉन सॉल्क साहब ने सबसे पहले जिस वैक्सीन को विकसित किया था उस वैक्सीन का नाम था, उस रोग का नाम था पोलियो। पोलियो की वैक्सीन को इन्होंने सबसे पहले डेवलप किया था। आपको ये भी बता दें, जो पोलियो की वैक्सीन होती है उस पोलियो की वैक्सीन को साल्क वैक्सीन भी कहा जाता है। क्या कहते हैं? साल्क वैक्सीन भी कहा जाता है। अब एक चीज़ यहाँ पे कुछ बातें तुमको बता देते हैं। पोलियो जो होता है इसका वायरस जो है, ये वायरस इफेक्ट किस पे करता है, ये क्वेश्चन पूछता प्रभावित अंग कौन सा होता है। तो प्रभावित अंग होता है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र की अगर बात करें तो इसको हम लोग कहते हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र जो है इसी को क्या करता है, प्रभावित करता है। अब केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पे जब हम चलते हैं तो जरा ध्यान से सुनिएगा। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पे जब हम चलते हैं तो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र जब किसी का डैमेज होता है तो इंसान में दिव्यांगता आ सकती है। क्या आ सकती है? दिव्यांगता आ सकती है। इसमें केंद्रीय तंत्र के तंत्र में कौन-कौन सी चीज़ें प्रभावित होती हैं? एक तो आपकी सबसे ज़्यादा जो प्रभावित होती है वो स्पाइनल कॉर्ड प्रभावित होती है। स्पाइनल कॉर्ड प्रभावित होती है, इसी के कारण तो दिव्यांगता आती है। इसी के कारण हाथ पैर काम करना क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं। अगर किसी व्यक्ति के हाथ पैर काम नहीं कर रहे हैं, कोई व्यक्ति है जिसमें आंशिक के पार्शली या कंप्लीट दिव्यांगता हुई है, तो इसका मतलब ये है कि वो व्यक्ति जो है, उस व्यक्ति की अगर बात करें तो उस व्यक्ति का यानी कि अगर हम देखें तो उसका स्पाइनल कॉर्ड बहुत अच्छे से काम नहीं कर पा रहा है, और स्पाइनल कॉर्ड बहुत अच्छे से काम नहीं कर पा रहा है तो इसलिए उसको क्या आती है, दिव्यांगता आती है। तो यहाँ पे अगर देखें तो उस दिव्यांगता को इम्यूनिटी बेकार हो जाती है। और एक चीज़ बता दें, इंटेस्टाइन जो होती, आंत होती, छोटी आंत, इंटेस्टाइन की अगर हम बात करें तो इसकी कोशिकाएं जो हैं वो भी क्या होती, नष्ट हो जाती हैं जब किसी को पोलियो का इफेक्ट होता है। तो ये एक तो इसका सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे सबसे ज़्यादा असर होता है, और दूसरे नंबर पे अगर हम देखें तो इंटेस्टाइन यानी कि जो आंत होती है उस पे भी इसका असर सबसे ज़्यादा होता है। अगला सवाल है, लिखा है एड्स। एड्स विषाणु के लिए सबसे ज़्यादा आजमाई गई दवा कौन सी है? एड्स विषाणु की अगर हम बात करें, ठीक, बहुत अच्छे, पोलियो ज़्यादातर ठंडा होता है में होता है, क्यों नहीं?
ऐसा कुछ नहीं होता। वायरस जो होते हैं, सर पीडीएफ कहाँ मिलेगा? पीडीएफ जो मिलेगा बिहार अड्डा 24/7 के यूट्यूब चैनल पे मिलेगा। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बालक क्या होगा? तो कह रहा है एड्स विषाणु के लिए सबसे ज़्यादा आजमाई गई दवा कौन सी है? एड्स में कौन सी दवा सबसे ज़्यादा दी जाती है? एड्स के प्रिवेंशन में सबसे ज़्यादा कौन सी दवा का इस्तेमाल किया जाता है? तो यहाँ पे अगर देखें तो यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा? सब लोग इसका आंसर फटाफट बताइए। बहुत अच्छे एमपी पासवान, अरे देवी जी, प्रिया सिंह बता दिए हैं देवी जी। अब बार बार कॉपी पेस्ट बिल्कुल ना करें, आंसर भी ज़रा थोड़ा थोड़ा आंसर भी बताएं। जय श्री राम भैया, भावना शर्मा देवी जी। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी बताओ। जैसे भावना शर्मा कह रहे हैं डी ऑप्शन सही होगा, एमपी कह रहे हैं भैया सी सही होगा, और अंसार बाबू कह रहे हैं कि डी ऑप्शन सही होगा। यहाँ पे अगर हम देखें तो इसका सही जवाब जो होगा वो क्या होगा? ना तो बी होगा, ना तो सी होगा, ना तो डी होगा। यहाँ पे आंसर जो सही होगा उसका नाम है जीडोबुडिन। क्या नाम है भैया? जीडोबुडिन। जीडोबुडिन एक प्रकार की क्या है? दवा है। क्या है? दवा है। तो दवा की अगर बात करें ये स्टेट में, बहुत अच्छे मेरे लाल, बिल्कुल पहचानते हैं संदीप बाबू, ठीक है, कोई बात नहीं है। ये अगर पिछली बार किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत हुआ, देखो पिछली बार ना तो आपका ज़्यादा दोष था ना तो हमारा ज़्यादा दोष था, इसलिए क्योंकि समय ही इतना कम था, इसलिए हम लोग थोड़ा तैयारी कमज़ोर कर पाए, तैयारी कमज़ोर पड़ गई, समय का ही अभाव था। अब तीन दिन में भाई पढ़ना है, कोई ऐसा तो है नहीं, चीनी और पानी का घोल तो है नहीं कि हम लोग उठाएं चीनी पानी, चलो दो घंटे में घोले और उठा पी गए और उसका असर देख लिया। कोई भाई इसकी दवा तो मिलती नहीं, हम पोरवाल सर हैं, हम पढ़ा ही सकते हैं, आप स्टूडेंट हो, आप पढ़ ही सकते हो। अब कोई हम तो बाबा तो हैं नहीं कि भैया चूरन दे दें कि ये चूरन ले लो फाँक लो, और ऐसा बच्चे में भी वो कोई आध्यात्मिक शक्ति तो है नहीं कि वो किताब खोले एक बार हम पूरी किताब स्कैन कर ले, जैसे वो कौन सी पिक्चर थी, रोबो, कौन सी रोबोट वाली पिक्चर जो थी, अरे क्या नाम है उसका, उस पिक्चर का पिक्चर है वैसे ज़्यादा मैं देखता नहीं हूँ तो मैं गया हूँ भूल। तो वहाँ पे अगर देखूँ तो वो पिक्चर जैसा सीन तो है नहीं, हकीकत दुनिया में मेहनत लगती है, लेकिन इस बार निश्चित रूप से गारंटी के साथ अगर आप लगे रहे संदीप बाबू तो निश्चित रूप से पास कराऊंगा, विश्वास तो होगा ही इतना। तो यहाँ पे अगर देखें तो जीडोबुडिन की अगर बात करें तो इसके बारे में कुछ समझा देते हैं। ये अगर देखें तो जीडोबुडिन जो होती है, ये भी अगर हम देखें तो ये कोई ऐसा नहीं एड्स की दवा हो, एड्स की दवा ये भी नहीं है, दवा एड्स की ये भी नहीं है। एक्चुअल में ये अगर हम देखें जीडोबुडिन किसकी दवा होती है तो ये बच्चा रेट्रोवायरस की दवा होती है। किसकी दवा होती है? रेट्रोवायरस। अब रेट्रोवायरस की दवा होती है अब इस दवा को क्या किया जाता, दिया जाता। इसलिए यहाँ ये नहीं पूछा गया है कि कौन सी दवा सबसे ज़्यादा दी जाती है, यहाँ पे पूछा गया है कौन सी दवा सबसे ज़्यादा आजमाई जाती, ज़्यादातर इसको चलाया जाता है, तो इसको आजमाई गई सबसे ज़्यादा दवा। ठीक है, तो यहाँ पर अगर देखें तो जीडोवुडिन है, इसका एक दूसरा नाम भी होता है एजिडोमाइडिन, एजिडोमाइमिडीन होता है। क्या होता है? एजिडोमाइमिडीन होता है, इसी का दूसरा नाम होता है। तो कभी एजिडोमाइमिडीन लिख के आ जाता है और कभी इसका नाम जीरो जियो कभी इसका नाम जीडोवुडिन लिख के आ जाता है। तो इसमें आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। ये क्या करता है? ट्रांसक्रिप्सेज ट्रांसक्रिप्सेज जो व्यवस्था होती है उसको रोकता है, जिसके कारण वायरस जो होते हैं उनका हमला क्या हो सके, कम हो सके। हाँ, रजनीकांत रोबोट ही है ना, बहुत अच्छे। अगला सवाल है, लिखा निम्नलिखित में से किस रोग का प्रतिजैविक द्वारा निदान नहीं किया जा सकता है? यानी कि यहाँ पे प्रतिजैविक का मतलब क्या है? एंटीजन। एंटीजन क्या होते हैं, पहली चीज तो ये जान लीजिए। एंटीजन को हम लोग बोलचाल की भाषा में वैक्सीन कहते हैं। वैक्सीन एक प्रकार के एंटीजन होते हैं। कह रहा कौन सा रोग ऐसा है जिसको हम किसी भी वैक्सीन से ठीक नहीं कर सकते हैं? कह रहा टिटनेस है, कह रहा है टीबी है, कह रहा मीजल्स है, कह रहा कालरा है। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर भैया क्या होगा? जल्दी जल्दी इसका आंसर बालक लोग फटाफट आंसर बताने को। बहुत अच्छे। एंटीजन क्यों लिख दिया? क्योंकि यहाँ पे प्रतिजन लिखा, प्रतिजैविक लिखा। माफी चाहते हैं बच्चा, ये वैक्सीन नहीं होगा, यहाँ पे वैक्सीन नहीं होगा, यहाँ पे ये ऑप्शन होना चाहिए। क्या होना चाहिए? यहाँ पे एंटीजन है, इसको हटा देते हैं, नहीं तो ये गड़बड़ा जाएगा सवाल, ये गलत प्रिंट हुआ है। ठीक है, देखो भाई इसकी जगह पे क्या होना चाहिए, तो यहाँ पे लिखा होना चाहिए एंटीबायोटिक। क्या लिखा होना चाहिए भाई? एंटीबायोटिक लिखा होना चाहिए। तो हम लिख देते हैं एंटीबायोटिक भाई। तो यहाँ पे अगर देखें तो ये क्या है, ये एंटीबायोटिक है, तब सही होगा क्योंकि प्रतिजैविक लिखा है। एंटी एंटीजन जो होते हैं उसको कहा जाता है, आ, हिंदी में क्या बोलते हैं, चलो कोई बात नहीं, हिंदी छोड़ो। तो यहाँ पे लिखा टीबी है, टिटनेस है, मीजल्स है, कॉलरा है। तो इसकी सही जवाब जो होगा वो क्या होगा, जल्दी जल्दी बताओ। तो एंटीबायोटिक की अगर बात करें तो एंटीबायोटिक से किसको ठीक नहीं किया जा सकता है? एंटीबायोटिक से किसको ठीक नहीं किया जा सकता है? सर कालरा होगा, काल <coughs> कालरा नहीं होगा, कालरा नहीं होगा, क्या होगा भैया? तो खसरा होगा। खसरा की अगर बात करें, अब देखो वही बात बताने जा रहे हैं। जब आप कोई भी प्राइमरी ट्रीटमेंट लेते हो, फर्स्ट एड लेते हो, तो फर्स्ट एड के दौरान हमें कुछ विशेष चीज़ें पता होनी चाहिए। अब जैसे मान लो सपोज that आपको नॉर्मल फीवर आया, अब फीवर का आपको आपने उसका क्या नहीं किया, फीवर को आपने क्या उसका जांच नहीं करवाया, और जब तक उसे डायग्नोस्ड नहीं कराया है तब तक आपको पता भी नहीं कि ये वायरल फीवर है या कोई बैक्टीरिया से फीवर है, मलेरिया है या डेंगू है, टाइफाइड है, कुछ भी आपको नहीं पता है। तो जब अब जब हमें पता नहीं है और फीवर आया तो कोई ना कोई दवा तो हम लेंगे लेंगे, तो हम फर्स्ट एड को यूज करते हैं, यानी कि प्राथमिक उपचार को। अब प्राथमिक उपचार के दौरान कुछ चीज़ें हमें ध्यान रखनी होती हैं। अब जैसे यहाँ पे अगर देखें तो सिंपल सा लॉजिक एक बात यहाँ समझ लीजिए, फिर उसको बताते हैं। जितनी भी ऐसी बीमारियाँ हैं जो बैक्टीरिया से होती हैं, जैसे टीबी की अगर बात करें बैक्टीरिया से होता है, टिटनेस की अगर बात करें बैक्टीरिया से होता है, और अगर हम कॉलरा की बात करें तो ये बैक्टीरिया से होता है। इसको छोड़ दिया जाए तो इसको छोड़कर ये जितनी भी बीमारियां लिखी हैं ये सब किससे होती हैं, ये सब बैक्टीरिया से होती हैं। और जितनी बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी होती हैं उन सभी को ठीक करने के लिए एंटीबायोटिक दवाएं दी जाती हैं। कौन सी दवाएं दी जाती हैं? एंटीबायोटिक दी जाती हैं। लेकिन जैसे मीजल्स है, मीजल्स ज़्यादातर जो होता है ये बच्चों में होता है मीजल्स का इन्फेक्शन, और ये होता किससे है तो ये होता है वायरस से। अगर किसी भी व्यक्ति को, चाहे बच्चा हो चाहे बड़ा हो चाहे बूढ़ा हो, अगर वायरस से उसको दवा, वायरस से उसको बीमारी हुई है तो उसको बच्चा एंटीबायोटिक नहीं दिया जा सकता है, यानी कि फिर एंटीबायोटिक उसके लिए जहर बराबर काम करती है। इसलिए भैया ऐसे लोगों को एंटीबायोटिक नहीं दिया जाता। जैसे एक एग्जाम्पल बताते हैं, जैसे सपोज that मान लो डेंगू हो गया है। अब डेंगू अगर होगा तो आप प्लेन पैरासीटामोल खाते हो, आप खाते हो नहीं खाते हो? आप केवल पैरासीटामोल खाते हो, आप कहते हो पैरासीटामोल ही चाहिए, खाते हो नहीं खाते हो? और अगर क्या कहते हैं डेंगू के साथ अगर हम देखें, मान लो किसी को टाइफाइड हो गया है, और जब टाइफाइड होता तो टाइफाइड हमको पता है ये किससे होता है, ये होता है भैया बैक्टीरिया से। तो इसमें पैरासीटामोल तो खाओगे खाओगे, लेकिन साथ में आपको एंटीबायोटिक खाना पड़ेगा। जब तक एंटीबायोटिक नहीं खाओगे तब तक टाइफाइड ठीक नहीं होगा, और जब क्या कहते हैं एंटीबायोटिक खा लोगे तो टाइफाइड जो होगा वो क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। अब डेंगू हुआ, डेंगू हमें पता है कि वायरस से होता है, और वायरस से होने के कारण हम उसमें क्या एंटीबायोटिक को नहीं खा सकते हैं। अगला सवाल भैया देखो क्या है, लिखा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक रोग वैक्सीनेशन द्वारा नियंत्रित नहीं किया जा सकता है। कौन सा एक ऐसा रोग है जो वैक्सीनेशन के द्वारा नियंत्रित नहीं किया जा सकता है? Which of the following disease can not be controlled by vaccination, यानी कि कौन सा ऐसा रोग है जिसको वैक्सीनेशन के द्वारा कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। दोनों तो बताओ इसका आंसर।
तो यहाँ लिखा है कौन सा एक ऐसा रोग है जिसको वैक्सीनेशन के द्वारा नियंत्रित नहीं कर सकते। बड़ा स्लोली कमेंट कर रहे हो, जल्दी जल्दी कमेंट करो भैया। Sablata Kumari good evening, very very good evening. Sakir बाबू भी आ गए। जल्दी जल्दी कमेंट करके आंसर बताओ कि कौन सा ऐसा रोग है जिसको हम वैक्सीन के द्वारा कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। तो डायबिटीज है, पोलियो है, वूपिंग कफ है, चिकन पॉक्स है। यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बहुत आसान सा सवाल है। बहुत अच्छे, हेल्थ एंड लैब का आंसर बता रहे हैं। हेल्थ एंड लैब का आंसर विक्की कुमार गुप्ता भी हमारे साथ जुड़ गए, इनका भी आंसर क्या है, सही है। बहुत अच्छे मेरे लाल। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये बच्चा क्या, मधुमेह यानी कि डायबिटीज जो होता है, डायबिटीज को कंट्रोल नहीं किया जा सकता। वैसे डायबिटीज को कंट्रोल क्यों नहीं किया जा सकता है? डायबिटीज जो होता है वो बच्चा हार्मोन से होने वाली एक बीमारी है। तो हम लोग इसको कहते हैं ये कौन सी डिजीज है, तो हम इसको कहते हैं ये हार्मोनल डिजीज है। कौन सी डिजीज है? हार्मोनल डिजीज है। अब हार्मोनल डिजीज अगर ये है तो हार्मोनल डिजीज होने के कारण अगर हम देखें तो हार्मोनल डिजीज को एक बात हमेशा याद रखना है। क्या याद रखना है? हार्मोनल डिजीज को परमानेंट यानी कि परमानेंट ट्रीट नहीं किया जा सकता है, यानी कि परमानेंट के लिए ठीक नहीं कर सकते। वो हार्मोन से होने वाली किसी भी प्रकार की कोई समस्या क्यों ना हो, उसे आप परमानेंट नहीं ठीक कर सकते। चाहे डायबिटीज हो, चाहे थायराइड हो, चाहे ब्लड प्रेशर हो, कोई समस्या होती है तो उसे ठीक परमानेंट नहीं किया जा सकता। बस उसे हम क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। कंट्रोल कैसे करेंगे? डे बाय डे हम क्या करेंगे, अपनी मेडिसिन को लेते रहेंगे। इसलिए जब तक जिंदगी है तब तक इंसान को हार्मोनल डिजीज में दवा खाना पड़ता है। वैक्सीन तो छोड़ो, वैक्सीन की अम्मा को आके लगा दो, लेकिन तब भी ये डायबिटीज़ कभी ठीक नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि डायबिटीज़ जो होती है ये क्या होती है, हार्मोनल डिजीज होती है। और हार्मोनल डिजीज को केवल और केवल क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। बहुत अच्छे मेरे लाल, बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस गुड़िया। अगला सवाल क्या है, लिखा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक रोग वैक्सीनेशन द्वारा नियंत्रित किया जा सकता है? नहीं, ये तो वही आ गया सेम क्वेश्चन। अगला सवाल है, लिखा है कोरोनरी धमनी बाईपास सर्जरी में जो रक्तवाहिका ग्राफ्ट हेतु प्रयोग में लाई जाती है वह होती है। बहुत अच्छे प्रीति कुमारी, इंसुलिन दिया जाता है मास्टर साहब। हाँ सही कह रहे हो देवी जी। अभी हमको थोड़ी देर पहले प्रीति कुमारी, क्या कहते हैं, प्रीति कुमारी से इसी स्क्रीन के सामने ज्ञान की प्राप्ति हुई है। इससे पहले हमें ज्ञान की प्राप्ति नहीं थी देवी जी, माफ़ी चाहते हैं। बताइए फटाफट आंसर बताइए। ठीक, तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा, तो कह रहा कोरोनरी। तो कह रहा है वेन फ्रॉम द लेग्स है, यानी कि पाँव से ली गई सिरा होती है। आर्टरी फ्रॉम द फोरेमन है या आर्टरी फ्रॉम द ममा ममारे mammillary mammillary region of the chest है या नन ऑफ द अबव है। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर भैया क्या होगा, जल्दी जल्दी बताइए। यानी कि ग्राफ्ट के लिए जो इस्तेमाल की जाती है वो कौन सी ग्राफ्ट रूट के लिए इस्तेमाल की जाती है। देखो ग्राफ्ट रूट रूट की जब हम बात करते हैं और जब कोई बाईपास सर्जरी होती है, बाईपास सर्जरी में अक्सर करके ये सुना होगा कि उसमें वो लोग एडवाइस देते हैं। क्या एडवाइस देते हैं कि बाईपास सर्जरी में ये कहते हैं कि इसमें बिना चीरे बिना टाँका लगाए क्या होती, सर्जरी हो जाती। उसके पीछे का लॉजिक क्या होता बताते हैं। पहली चीज, जब ग्राफ्ट के लिए इस्तेमाल किया जाता है तो vein from the legs, legs का भी ले सकते हैं, वेन फ्रॉम द फॉर्मन यानी कि फॉर्मन का भी ले सकते हैं, artery from the mammillary region, mammillary region जो होता है वो चेस्ट का हिस्सा होता है, यानी कि चेस्ट जो यहाँ का हिस्सा है वो जहाँ पे स्तन ग्रंथियां पाई जाती वहीं पर क्या होता है, ये होता है। तो यहाँ पे कहीं से भी लिया जा सकता है। और अगर हम देखें तो देखो भैया क्या होता है, बाईपास सर्जरी में अगर हम देखें तो इसमें क्या होते हैं, ऐसे ऐसे छल्ले क्या होते हैं, पड़े होते हैं। अब क्या होता है, जैसे मान लो बाईपास सर्जरी किसी को करना है तो बाईपास सर्जरी क्या होता है, बेंस में डाला जाता है। अब जैसे सपोज दैट ज़्यादातर वाल्व का बाईपास सर्जरी होता है, अब ये छल्ले डालते वो ब्लड प्रेशर के दौरान क्या होते हैं, वहां पहुंच जाते हैं, उसमें चीर फाड़ टाँका लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। तो प्रिवेंशन के दौरान अगर हम देखें तो यहाँ पे एनी ऑफ दीज यानी कि इनमें से कहीं से भी क्या किया जा सकता है, लिया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, लिखा बीटा ब्लास्कर एक औषधि है बचने के लिए। बहुत तगड़ा सवाल है ये बच्चा, फर्स्ट एड का सवाल है। किसका सवाल है? आप लोगों सभी लोगों के लिए फर्स्ट एड का ये सवाल है। ये फर्स्ट एड में आता है। फर्स्ट एड क्या है भाई, फटाफट बताओ आंसर। तो यहाँ पे अगर बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, बीटा ब्लास्कर किसके लिए दिया जाता है, जल्दी जल्दी आंसर बताइए। गुड परफॉर्मेंस, बहुत अच्छे। तो यहाँ पे ऑप्शन की अगर बात करें तो कह रहा है हृदय आघात के लिए दिया जाता है, दूसरा कह रहा है इनलार्जमेंट ऑफ प्रोस्टेट ग्लैंड के लिए दिया जाता है, तीसरा कह रहा है कोरोनिक डायबिटीज के लिए दिया जाता है, नन ऑफ द अबव के लिए दिया जाता है। अब यहाँ पे अगर देखें, ठीक है, यहाँ पर अगर देखें, ऑफिस का नंबर चाहिए, बहुत ज़रूरी है। आप W W dot Adda twenty four seven dot in पे डॉट कॉम पे जाइएगा, वहाँ सब मिलेगा, सपोर्ट का ऑप्शन भी मिलता है। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसको किसके लिए इस्तेमाल करते हैं, बहुत अच्छे, हेल्थ एंड लैब, जल्दी जल्दी बताइए। इसको इस्तेमाल किया जाता है हृदय आघात के लिए। अब फर्स्ट एड की जब हम बात करते हैं तो फर्स्ट एड क्या होता है, फर्स्ट एड में अगर हम देखेंगे तो फर्स्ट एड में क्या बेसिकली किया जाता है, यानी कि हम किसी चीज़ का प्राथमिक उपचार करते हैं। जैसे चोट लग गई, हम क्या करते हैं, मिट्टी से, मिट्टी बचपन में मिट्टी खेलते थे, मिट्टी ऐसे लगा के क्या करते थे, दबा लेते थे ताकि ब्लड क्लॉट हो जाए, खून ना निकले। ये भी एक फर्स्ट एड का ही हिस्सा होता है। लेकिन मिट्टी वगैरह नहीं लगाना चाहिए, लगा भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, उससे कोई बहुत बड़ा नुकसान नहीं।
ये हृदय आघात, अब देखो हृदय आघात के लिए दो तीन कहावतें हैं। कहावतें क्या हैं वो चीज़ जान लीजिए। पहली कहावत ये है कि कहा जाता है कि अगर किसी को पहली बार हृदय का आघात हो गया है तो उसको भैया दोबारा टेंशन वगैरह ना देना। अगर दोबारा टेंशन दिए, अगर कहीं दादाजी को चचा को पड़ गया हृदय आघात तो दोबारा निकल जाएंगे। तिबारा जो होता है, अब दोबारा भी अगर बच गए तो तिबारा वाले यानी कि थर्ड राउंड में क्या कहते हैं दिक्कत बहुत ज़्यादा होती है। इसमें भी समझो प्री मेंस क्या होता है, प्री मेंस इंटरव्यू होता है। पहला राउंड जो होता है इस पे तो समझो सुरक्षित हैं, लेकिन अगर मेंस में क्वालिफाई कर गए तो समझो ये तुम्हारे नहीं रहेंगे, अब जिसके लिए क्वालिफाई किए उसमें हो जाएंगे। इसमें भी थोड़े बहुत चांसेस होते हैं और अगर इंटरव्यू राउंड क्वालिफाई कर गए तो समझो दिक्कत ही दिक्कत है। अब यहाँ पे अगर देखें तो भैया क्या होता है, जब सेकंड फर्स्ट राउंड किसी को हो चुका होता है, यानी कि फर्स्ट राउंड की अगर हम बात करें, जब फर्स्ट राउंड किसी को हृदय आघात पड़ता है, फिर उसके सेकंड राउंड का नंबर आता है। सेकंड राउंड की अगर हम बात करें और सेकंड राउंड उसको ना हो, यानी कि सेकंड राउंड हृदय आघात उसको ना हो, उसी से बचाव के लिए एक दवा दी जाती है, जिस दवा का नाम है बीटा ब्लास्कर। क्या नाम है? बीटा ब्लास्कर। यानी कि उसी से बचाव के लिए दवा दी जाती है ताकि उसको हृदय आघात ना होने पाए, तो बचाव के लिए जो दवा देते उसी को हम लोग क्या कहते हैं, बीटा ब्लास्कर कहते हैं। क्या कहते हैं भैया? बीटा ब्लास्कर कहते हैं। अगला सवाल क्या है, सभी लोग फटाफट आंसर बताइए। लिखा कुनैन जो मलेरिया के इलाज में प्रयोग की जाती है, पादप के किस भाग से आती है? कुनैन जो मलेरिया के इलाज में प्रयोग की जाती है वो पादप के किस भाग से आती है? बताओ भैया इसका आंसर फटाफट क्या होगा। पादप के कौन से भाग से आती है? जल्दी जल्दी इसका आंसर बताओ बालक। तो पादप के कौन से भाग से आती है? तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बाबू क्या होगा, जल्दी जल्दी बताओ आंसर। पादप के कौन से भाग से आती है? तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर भैया क्या होगा, जल्दी जल्दी फटाफट बताइए। तो कुनैन की अगर हम बात करें तो देखो पहली चीज कुनैन कौन से पौधे से प्राप्त होती, सी इज द राइट होगा, बिल्कुल बहुत अच्छे। अब पौधे की अगर बात करें तो पौधे का नाम भी पूछ लेता है कुनैन। अब देखो यहाँ पे बहुत सारे सवाल बन सकते हैं। कुनैन जो होता है एक आवृत बीजी पौधा है। आवृत बीजी ये आपके काम का नहीं है, लेकिन जानकारी के लिए आपको पता होना चाहिए। आवृत बीजी पौधा जो होता है उस पौधे का नाम है सिनकोना। क्या नाम है भैया? सिनकोना। सिनकोना से प्राप्त होती है कुनैन। कुनैन के भी आपके ज़्यादा काम का नहीं है, लेकिन काम का क्या है ये समझिए जरा। काम का ये है कि ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सी ऐसी औषधि है जिसने कुनैन को रिप्लेस कर दिया है, उस औषधि के बारे में आपसे सवाल पूछा जाता है। तो उस औषधि की अगर बात करें तो उस औषधि का नाम है हाइड्रोक्लोरोक्विन। क्या नाम है बच्चा?
हाइड्रोक्लोरोक्विन। हाइड्रोक्लोरोक्विन जो है इसी ने कुनैन को रिप्लेस किया है। ये एक केमिकल कंपोजिशन होता है। आपको बता दें, जब दुनिया में पेंडेमिक हुआ था, यानी कि जब दुनिया में, पूरी दुनिया में कोरोना हुआ था, तो उस कोरोना पीरियड के दौरान पूरी दुनिया को भारत की तरफ क्या कहते हैं, आस लगी थी। भारत की तरफ आस ही क्यों लगी? इसलिए क्योंकि अगर इंडिया की बात करें, इंडिया that is Bharat की अगर हम बात करें तो भारत बच्चा फर्स्ट रैंक है। किसमें फर्स्ट रैंक है? मेडिसिन प्रोडक्शन में। अगर मेडिसिन प्रोडक्शन की जब हम बात करते हैं तो मेडिसिन प्रोडक्शन की जब हम बात करते हैं तो ये फर्स्ट रैंक में आता है मेडिसिन प्रोडक्शन में। पहले नंबर पे हम लोग आते हैं। दुनिया में अगर कोई संकट आया बीमारी से रिलेटेड तो सबकी उम्मीदें भारत से हमेशा ज़्यादा रहेंगी। अगला सवाल क्या है? लिखा मलेरिया रोग की प्रभावी औषधि कुनैन का निष्कर्षण किया जाता है। अब बताओ भैया इसका आंसर क्या होगा? बहुत आसान सवाल है, बहुत अच्छे, जय हो। का हो गया बच्चा? भैया मेरे लाल मैं बता तो दिया, सपोर्ट का ऑप्शन पे जाइए, क्लिक कीजिए, सपोर्ट के ऑप्शन पे ही आपको क्या होगा, सारा समाधान मिलेगा। तो यहाँ पे अगर देखें, और वो भी सुबह एक भैया ऑफिस टाइम होता है, हम लोग आपकी परीक्षा लगा रहता है इसलिए दिन रात पढ़ाते रहते हैं, तो भैया सपोर्ट दिन रात थोड़ी खुला रहेगा। तो बताओ इसका आंसर क्या होगा? बहुत आसान सवाल है, सब कुछ पोस्टमास्टम कर दिए थे। तो यहाँ पे अगर देखें तो ये सिनकोना की छाल से। अगला सवाल है, लिखा समुद्री घास निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मुख्य स्रोत होता है? अब ये सवाल देखो कितना अच्छे से घुमा के पूछा गया। ये समस्या ज्यादातर लोगों को होती, क्या होती है, ज्यादातर लोगों को ये समस्या क्रिएट होती है। तो सब लोग इसका आंसर बालक लोग फटाफट हमें बताना शुरू करिए, एक एक सुर में बताना शुरू करिए। और जितने लोग जुड़े हैं सब लोगों से बालक आप लोगों से निवेदन है कि आप सब लोग जरा क्या करिए, दूसरे दूसरे ग्रुप में क्या करिए, इस लिंक को छोड़ाइए। बहुत अच्छे, एक हज़ार जी बी का लॉस हो गया, सब वीडियो डाउनलोड में था, सब डिलीट कर दिया, कुछ नहीं हुआ। ओह, तो इसमें कौन सा बड़ा तूफान आ गया, डाउनलोड वाला वीडियो ऑटोमेटिक डिलीट हो ही जाएगा। वो क्या करना पड़ेगा, उसके लिए एक ही तरीका है, आप लाइव ही देखो, रिकॉर्डेड देखो बस। तो यहाँ रिकॉर्डेड आपके पास अवेलेबल है। यहाँ पे अगर देखें तो समुद्री घास निम्नलिखित तत्व की मुख्य तथा महत्वपूर्ण स्रोत है। कौन सा मुख्य तथा महत्वपूर्ण स्रोत है? तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा, आयोडीन होगा। आयोडीन हम लोगों में कहाँ इस्तेमाल होता है ये भी जरा समझने का प्रयास करते हैं। देखो बच्चा, आप एक समस्या का नाम सुने होंगे, नहीं समस्या तो आपके शरीर में एक अंग भी है, उस अंग का नाम है थायराइड। क्या नाम है? थायराइड। थायराइड जो होती है इसका काम क्या होता है? तो इसका काम होता है थायरॉक्सिन का निर्माण करना। क्या काम होता है? थायरॉक्सिन का निर्माण करना। अब थायरॉक्सिन कैसे बनेगा? जितना आयोडीन खाओगे उतना ही थायरॉक्सिन बनेगा। देखो केवल आयोडीन से थायरॉक्सिन नहीं बनता है।
थायरॉक्सिन अगर बनाना है तो ये मान लो आपके शरीर की थायराइड ग्लैंड है, उसके लिए कई चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। सबसे पहले इसमें आपको ज़रूरत पड़ती है टी एस एच की। टी एस एच जो है ये किसके द्वारा भेजा जाता है? तो ये भेजा जाता है बच्चा पिट्यूटरी के द्वारा। किसके द्वारा? पिट्यूटरी के द्वारा। तो टी एस एच का मतलब है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। दूसरा अगर हम देखें तो टी एस एच जो होता है, टी एस एच की अगर बात करें और थायराइड के पास अपने पास क्या होता है, तो थायराइड के अपने पास थायरोनिन होता है और बाहर से आपको खाना पड़ेगा आयोडीन। जब ये दो तीन चीज़ें आपस में कंबाइंड होती है तो थायराइड का प्रोडक्शन कर पाती है किसका? थायरॉक्सिन का। ये थायरॉक्सिन आपके शरीर में बहुत ज़रूरी है भैया, यही आपके शरीर का मानसिक संतुलन नियंत्रित करती है, यही आपके शरीर का आपके शरीर का शारीरिक संतुलन निर्धारित करती है। सबसे पहले इंसान का शारीरिक संतुलन बिगड़ता है। अगर थायराइड हो गया, मोटा वाला हो गया तो कहो फैलते चले जाओ, अगर पतला वाला हो गया तो कहो सिकुड़ते चले जाओ। तो ये दोनों में से क्या कहते हैं, दोनों हो सकते हैं। थायराइड की अगर बात करें तो थायराइड के तीन स्केल होते हैं। कितने स्केल होते हैं? तीन स्केल होता है। एक टी थ्री होता, टी फोर होता और क्या कहते हैं, एक टी थ्री, टी फोर और टी वन होता है। तो यहाँ पे अगर देखें तीन स्केल इसके पाए जाते हैं, तीन प्रोफाइल इसकी होती है, उस पर हमें विशेष चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। अगला सवाल है, लिखा आयोडीन उन बीमार व्यक्तियों को दी जाती है जो पीड़ित होते हैं। आयोडीन आप बताओ भैया किससे पीड़ित होते हैं जिनको दिया जाता है? कई चीजें यहाँ पे क्या हो सकता है, ऑप्शन हो सकता है। मुन्नी कुमारी नई स्टूडेंट है, पढ़ लो देवी जी फटाफट, पढ़ाई पे ध्यान दो। तो यहाँ पे आयोडीन की अगर बात करें तो उन बीमार व्यक्तियों को दी जाती है जो पीड़ित होते हैं किससे? बताओ भैया, गठिया से, नाइट ब्लाइंडनेस से, रिकेट से, ग्वाइटर से। यहाँ देखो बहुत आसान सवाल है, बिल्कुल हाजिरी लग गई है, थम्स अप लगा के हाजिरी लगाना पड़ता है बालक, हाजिरी भी अपने हाथ में है, फटाफट लगा दो आए हो तो। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बच्चा का होगा, जल्दी जल्दी सविता जल्दी जल्दी आंसर बताओ, बहुत अच्छी गुड़िया, गुड परफॉर्मेंस भावना। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बालक क्या होगा, तो इसके आंसर की अगर हम बात करें तो इसका सही जवाब है ग्वाइटर। क्या आंसर है बच्चा? Goitre is the correct answer. Goitre की जब हम बात करते हैं तो यही इसका क्या हो जाएगा, सही जवाब होगा। देखो बच्चा, ये तो आप जनरली आप रट्टा मारे होगे कि आयोडीन की कमी से जो रोग होता है उस रोग का नाम क्या है, घेंघा है। यह ऐसा सवाल है जो हम बचपन से लेकर पचपन तक पढ़ते आते हैं, लेकिन लेकिन ठीक है, लेकिन अगर हम देखें तो ग्वाइटर जो है, ग्वाइटर के अलावा क्या दिक्कत आएगी? अगर इंसान के शरीर में थायराइड का अगर आयोडीन कम हुआ तो थायराइड भी कम होता है। देखो, थायराइड बढ़ने से शारीरिक और मानसिक संतुलन बिगड़ता है। थायराइड बढ़ने से अगर देखें तो किडनी भी फेल फेल होने का काम होता है। अगर थायराइड घट जाए तो क्या होगा? थायराइड अगर घटता है तो भी आपके सबसे ज़्यादा प्रभाव जो पड़ता है दो चीज़ों पे। एक तो सबसे ज़्यादा थायराइड घटने के कारण आपका जो प्रभावित होगा वो मेटाबॉलिज्म प्रभावित होगा। मेटाबॉलिज्म का मतलब है कि आपकी पाचन क्रिया प्रभावित हो जाएगी, पाचन क्रिया प्रभावित होगी। दूसरी सबसे खास बात, दूसरी सबसे खास बात ऑस्मोसिक, ऑस्मोसिस रेट जो होता है वो प्रभावित होगा। ऑस्मोसिस रेट यानी कि किडनी पे इसका असर पड़ेगा, तो किडनी के खराब होने के चांसेस, किडनी के फेल होने के चांसेस इसमें भी बने रहते हैं। अगला सवाल देखो भैया, लिखा है कि मानव शरीर की आंतरिक संरचना के अवलोकन के लिए प्रयोग में आने वाली परिकल्पित टोमोग्राफी के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति का प्रयोग में लाया जाता है? Which of the following type of use is computed tomography employed for visualisation of the internal structure of human body? यानी कि internal structure of human body का विजुलाइजेशन अगर करना है तो उसमें कौन सी टोमोग्राफी का जो टोमोग्राफी इस्तेमाल की जाती है उसमें कौन सी तरंगे होती है बच्चा? बहुत अच्छे साकिर बाबू, जल्दी जल्दी आंसर बताओ मेरे लल्ला। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर भैया क्या होगा? तो बताओ आंसर। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, मेटाबॉलिज्म। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल देवी जी, तो बहुत अच्छे। बताओ आंसर, आंसर क्या होगा? वरुण कुमार बताइए आंसर फटाफट। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर भैया सबसे पहला सही जवाब जो है वो गुड़िया का है। देखो भाई यहाँ पे लिखा है टोमोग्राफी, टोमोग्राफी तीसरा शब्द खाली इस्तेमाल किया गया है, पूरा नहीं। आपने एक नाम सुना होगा सिटी स्कैन का, सुना है? सिटी स्कैन का फुल फॉर्म क्या होता है? तो सिटी स्कैन का फुल फॉर्म होता है कंप्यूटिंग टोमोग्राफी स्कैन। क्या होता है? Computing tomography scan. तो कंप्यूटिंग टोमोग्राफी स्कैन की जब हम बात करते हैं तो उसमें एक्सरे, और इसका भी काम जो होता है वो क्या होता है? विजुलाइजेशन, आंतरिक अंगों का परीक्षण करना, आंतरिक अंगों की जांच करना, यही इसका क्या होता है? काम होता है। बोलो भैया यहाँ तक सबको समझ में आया?
सब लोग बोलो, सब लोग बोलो, यहाँ तक समझ में आया? ये देखो मुन्नी कुमारी हमको का बोल रही, देवी जी पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दो, हमारा उम्र निकल गया है, इस अवस्था में किसी और को बोलोगे तो कुछ फायदा भी मिलेगा, हमारा सब एक्सपायरी डेट हो चुका है बच्चा, तो इधर पढ़ाई पे ध्यान दो, हम आपको पढ़ा के आपको अच्छा बना ही सकते हैं, समझे, और हमारे हाथ में कुछ नहीं है, समझे, हाँ इसलिए पढ़ा सकते हैं, पढ़ाई पे ध्यान दो बालक, समझे। हाँ अगला सवाल देखो, ऐसे कॉन्फिडेंस से बोल रही हैं, लगता है हम इनके पड़ोसी हैं। लिखा है कोबाल्ट सिक्सटी आमतौर पे पर विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है। तो कोबाल्ट सिक्सटी की अगर बात करें तो यहाँ ये आमतौर पर क्या होता है, कह रहा है कोबाल्ट सिक्सटी आमतौर पर विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है। किसको उत्सर्जित करता है? चलो यहाँ पे फटाफट आंसर बताओ। तो यहाँ पे अगर देखें तो ऑप्शन है अल्फा किरणें, बीटा किरणें, गामा किरणें, एक्सरे किरणें। पढ़ लो, पढ़ लो बालक, पढ़ लो। तो यहाँ पे अगर देखें कोबाल्ट सिक्सटी की अगर बात करें, कोबाल्ट सिक्सटी जो होता है ये कौन सी किरणों को उत्सर्जित करता है? कोबाल्ट सिक्सटी, बहुत अच्छा सवाल है। <laughs> तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा गामा किरणें। कौन सा आंसर होगा? गामा किरणें। इसीलिए कहते हैं भैया पढ़ लिख लोगे सब कुछ अच्छा हो जाएगा। अरे भैया अड्डा पे सब टीचर सेल्फिश नहीं है साकिर बाबू, टीचर के पास सपोर्ट नहीं होता है। अब ये बताओ जितने वर्टिकल हैं उत-, उतने सपोर्ट सिस्टम काम करते हैं। का एक टीचर को पढ़ाने वाला तंत्र याद करके आए, याद रखे, या वो सपोर्ट सिस्टम का कॉन्टैक्ट नंबर याद रखे। और तुम जानते हो कॉन्टैक्ट नंबर भी याद करने में किसके दिलचस्पी होती। अभी हम ही तुमको अपना नंबर दे, क्या तुमको याद रहेगा? नहीं याद रहेगा। लेकिन अभी कोई और नंबर दे तो तुमको नंबर याद रहेगा, समझे? तो उसी प्रकार से हर किसी का बिहेवियर होता है। तो इतने नंबर हम सब लोग याद नहीं कर सकते हैं। हाँ ये है, आपने कमेंट किया है तो कमेंट का रिप्लाई आपको दे दिया जाएगा। सपोर्ट क्या आप जाके वहाँ से क्या कर सकते हो, निकाल सकते हो, ठीक सारी चीज़ें। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब क्या है? तो इसका सही जवाब होगा गामा किरणें। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कोबाल्ट सिक्सटी की जब हम बात करते हैं तो ये बच्चा एक प्रकार का रेडियो आइसोटोप्स होता है। क्या होता है? रेडियो आइसोटोप्स होता है। रेडियो आइसोटोप्स क्या हैं? रेडियो आइसोटोप्स को कहा जाता है रेडियो समस्थानिक होते हैं। क्या कहा जाता है? रेडियो समस्थानिक होते हैं। समझ में आई बात? क्लियर हो गया? हाँ।
अरे भैया तो थोड़ा बर्दाश्त कर लो, चलती क्लास में अब हम सपोर्ट का नंबर पता लगा तो देंगे नहीं, क्लास शांत हो जाएगी, क्लास जब धैर्य धरेगी तब हम क्या कहते हैं नंबर पता कर लेंगे, आपको कमेंट कर देंगे आपके नंबर पे, खुश। लेकिन अभी चुपचाप पढ़ाई करो। लिखा वह रेडियो समस्थानिक जिसे परिवहन तंत्र में खून के थक्के का पता लगाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। कौन सा रेडियो समस्थानिक ऐसा है जिसका प्रयोग खून के थक्के को पता लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है? आर्सेनिक 74, कोबाल्ट 60, आयोडीन 131, सोडियम 24। यहाँ पे अगर देखें, जय हिंद, जय हिंद बालक, जल्दी जल्दी आंसर बताने को। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? हम्म, यहाँ पे अगर देखें, हाँ हमारा नंबर भैया यही तो तुम लोग के साथ दुविधा है, हमारा नंबर क्या करोगे इस अवस्था में, ध्यान दो। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? आंसर की अगर बात करें तो कह रहा है सोडियम 24। आंसर क्या हो जाएगा भैया? सोडियम 24 होगा। जो सोडियम 24 होता है इसकी अगर बात करें तो ये क्या करता है, इसका काम होता है रक्त के थक्के का पता लगाना कि रक्त का थक्का कहाँ कहाँ बन रहा है, कहाँ कहाँ नहीं बन रहा है, इन सारी चीज़ों को आइडेंटिफाई करता है। ये एक प्रकार का, ये भी एक रेडियो आइसोटोप्स है। क्या है बेटा? तो ये भी एक प्रकार का रेडियो आइसोटोप्स है। रेडियो आइसोटोप्स जो होते हैं उनकी अगर बात करें तो समझो इनको बच्चा न्यूक्लियर मेडिसिन भी कहा जाता है। क्या कहते हैं? न्यूक्लियर मेडिसिन भी कहा जाता है। क्या कहते हैं? न्यूक्लियर मेडिसिन कहते हैं। तो यहाँ पे अगर देखें तो ये कैंसर के उपचार में ही ज़्यादातर रेडियो आइसोटोप्स या रेडियो दवाओं की यूज किया जाता है। अगला सवाल है, लिखा है कि रक्त कैंसर बीमारी की रोकथाम के लिए प्रयोग किया जाने वाला रेडियो समस्थानिक कौन सा है? बोलो भैया इसका आंसर क्या होगा? भैया पढ़ लो मेरे लल्ला, सभी लोगों से बहुत बहुत गुजारिश है, सभी लोग पढ़ लो सर। अब बिहार पुलिस का क्लास होगा लेकिन बाद में होगा। यहाँ पे अगर देखें तो कह रहा आयोडीन 31, 131 होता है, सोडियम 24 होता है, फास्फोरस 32 होता है, कोबाल्ट 60 होता है। तो सब लोग इसका आंसर बालक लोग फटाफट बताने को। यहाँ पे अगर हम देखें तो इसका सही जवाब बालक क्या होगा? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। हाँ ये देखो, सुधर जा बालक। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? रक्त कैंसर में किसका इस्तेमाल किया जाता है? रक्त कैंसर की अगर बात करें तो किसका इस्तेमाल होता है? तो फास्फोरस 32, आयोडीन 131, सोडियम 24, फास्फोरस 32। अगर किसी को भी ब्लड कैंसर होता है तो फास्फोरस 32 को प्रिवेंशन में दिया जाता है। ये फर्स्ट एड नहीं, ये प्रिवेंशन है बेटा, याद रखना, ये प्रिवेंशन का सवाल है, फर्स्ट एड का नहीं है। दूसरी चीज ध्यान से सुनिएगा, क्या ध्यान से सुनना है? ध्यान से ये सुनना है कि अगर ब्लड कैंसर किसी को होता है तो उसके सिम्टम क्या होते हैं। ब्लड कैंसर के सिम्टम बहुत ही नॉर्मल होते हैं। एक ही समस्या इसमें पैदा होती है, वो बहुत कॉमन समस्या है, जिसका नाम है बुखार। बुखार आना शुरू हो जाएगा। क्या होगा? बुखार आना शुरू हो जाएगा। तो बुखार आना जब यहाँ पे क्या होता है, शुरू हो जाता है, ये देखो सब पीड़ित लोग जो हैं वो पहचान करने में भी जुटे। इधर ध्यान दो, बुखार आना शुरू होता है, टेस्ट कराओगे मलेरिया का नॉर्मल रिपोर्ट, डेंगू का कराओगे नॉर्मल रिपोर्ट, टाइफाइड कराओगे नॉर्मल रिपोर्ट, सारी रिपोर्ट नॉर्मल है। जब एक दो महीने का समय बीतता है तो लिम्फ जो होते हैं वो उसमें स्वेलिंग आ जाती है। क्या होते हैं? लिम्फ जो होते हैं उसमें स्वेलिंग आ जाती है। अब लिम्फ कहाँ कहाँ होते हैं? तो एक लिम्फ होते हैं यहाँ पर, एक लिम्फ होते हैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पे लिम्फ होते हैं। और एक जो होते हैं वो बच्चा क्या होते हैं, आ, आपके थाई के पास होते हैं, कमर के पास। तो यहाँ पे अगर देखें तो यही सबसे बड़ी समस्या होती है इसमें। ओह, अगला सवाल, एक सेकंड बेटा, एक सेकंड, एक सेकंड, आज थोड़ा हम्म, एक सेकंड बालक, एक सेकंड। हम्म, हम्म, ये क्या हो गया भाई? चलो अगला सवाल आ गया।
चलो अगला सवाल है आप लोगों के स्क्रीन पे, लिखा है कि मस्तिष्क तथा मेरुरज्जु पर चढ़ी झिल्ली में सूजन आ जाने से कौन सा होने वाला रोग कौन सा होता है? अगर सूजन आ जाती है तो कौन सा रोग होता है? फटाफट इसका आंसर बताने को फटाफट। तो यहाँ पे अगर देखें तो मस्तिष्क में अगर स्वेलिंग आ जाती है तो कौन सा रोग हो जाता है? फटाफट आंसर बताइए। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? बहुत अच्छे, हाँ तो यहाँ पे अगर देखें तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? ध्यान दो इधर, गुड परफॉर्मेंस। तो इसकी अगर बात करें तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होता है मेनिंजाइटिस। क्या आंसर होता है? Meningitis. Meningitis is the correct answer. अगला सवाल है, लिखा मनुष्य के अंगों में एक हानिकारक विकिरण सबसे कम सुग्राही अंग कौन सा होता है? कौन सा ऐसा अंग है जो सबसे कम सुग्राही है? आंख है, हृदय है, मस्तिष्क है, फेफड़े हैं। बताओ भैया इसका आंसर क्या होगा? सबसे कम सुग्राही की अगर बात करें तो कौन सा इसका आर्गन होता है? सभी लोग बताओ आंसर फटाफट। बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस, जल्दी जल्दी बताने को। यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? फटाफट बताइए। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर की अगर बात करें बालक तो इसका आंसर क्या होगा? तो यहाँ पे सबसे कम प्रभावित होने वाले आर्गन की जब बात करते हैं तो सबसे कम प्रभावित होने वाला आर्गन जो होता है वो मस्तिष्क होता है। कौन सा होता है? मस्तिष्क होता है। अगला सवाल कौन सा है? अगला सवाल बताओ बेटा, अगला सवाल फटाफट। ये पीपीटी उल्टा आ गई। ये बताओ सवाल, वही हम सोच रहे हैं। हाँ ये सही, क्योंकि डिजीज का सवाल करा रहे थे वो दूसरे। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है बच्चा, लिखा निम्नलिखित में से किसकी क्रियाविधि रिकॉर्ड करने के लिए, किसकी क्रियाविधि रिकॉर्ड करने के लिए ईईजी का इस्तेमाल किया जाता है? तो किसकी क्रियाविधि रिकॉर्ड की जाती ईईजी से? तो ईईजी से अगर हम बात करें तो किसकी क्रियाविधि रिकॉर्ड की जाती है भैया? ठीक है, तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब क्या होगा? तो ईईजी से इस्तेमाल किया जाता मस्तिष्क का। अगला सवाल देखो क्या है, लिखा है कि निम्नलिखित में से, हाँ बहुत अच्छा। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से किसके पुष्टिकरण हेतु विडाल टेस्ट होता है? वाइडल टेस्ट की अगर हम बात करें तो वाइडल टेस्ट के लिए, वाइडल टेस्ट किसकी पुष्टि के लिए कराया जाता है? जल्दी जल्दी फटाफट इसका आंसर बताने को। बहुत अच्छे मेरे लाल, गुड परफॉर्मेंस, जल्दी जल्दी बताइए।
सभी लोग को अटेंडेंस लगाना है और अटेंडेंस लगाने के लिए सभी लोग थम्स अप वाला बटन क्या करना है, दबा देना है। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बच्चा लोग का होगा, कालरा होगा, टाइफाइड होगा। ऐसा क्वेश्चन अभी कराया गया था, तो बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर की अगर बात करें तो इसका आंसर हो जाएगा टाइफाइड। टाइफाइड जो होता है इसकी अगर हम बात करें तो टाइफाइड बच्चा क्या होता है, टाइफाइड में वाइडल टेस्ट कराते हैं। जैसे कॉलरा में तो ऐसा कोई टेस्ट नहीं होता है, ठीक। तो यहाँ पे अगर देखें तो वाइडल टेस्ट कराया जाता है टाइफाइड में। टाइफाइड एक बैक्टीरियल डिजीज है। वैसे ये चार ऑप्शन लिखे हैं, चार में अगर देखें तो चारों ऐसे हैं जो बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी हैं, यानी कि जो बैक्टीरिया से होती हैं। गुड मॉर्निंग का है बोल रही हूँ देवी जी। अगला क्वेश्चन है बीमारी पता करने का यंत्र एमआरआई का मतलब क्या होता है। अगर बीमारी को डायग्नोस्ट कराना है, देखो कोई भी सबसे पहले बीमारी के अगर तरीके की बात करें, बीमारी का किसी भी बीमारी का मैनेजमेंट जो होता है, कोई भी डिजीज अगर होती है तो उसका मैनेजमेंट क्या होता है। मैनेजमेंट में सबसे पहले क्या किया जाता है, हम रू तरीका ये होता है, अगर हम इसमें सारी चीज़ों को शामिल करें Physical Education में तो इसमें फर्स्ट एड भी आता है, यानी कि सबसे पहले इंसान प्राथमिक उपचार ले लेता है, फिर क्या करता है, बीमारी को डायग्नोस्ट कराता है। डायग्नोस्ट कराने के बाद जब बीमारी पता चलती है तो पता चलने के बाद बीमारी जो होती है उसको ट्रीट किया जाता है। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी बीसीए है तो कौन सा पेपर चूज कर सकते हैं, computer science, BCA computer science. तो यहाँ हाँ बीसीए, यहाँ पे अगर देखें तो बीमारी का पता करने में एमआरआई का मतलब क्या होता है, मैग्नेटिक रेजोनेंस इंडेक्स होता है, मैग्नेटिक रेजोल्यूशन इंफॉर्मेशन होता है, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग होता है। यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर सही क्या होगा, मैग्नेटिक रेजोनेटिंग इमेज होता है। यहाँ पे थोड़ा ये बना के लिख दिया गया है, शुद्ध रूप में अगर देखें तो शुद्ध रूप में कहा जाता है magnetic resonating image, magnetic resonating image, ये इसका क्या होता है भैया, तो ये इसका क्या होता है, फुल फॉर्म होता है। दूसरी सबसे खास बात ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे मैग्नेटिक रेजोनेटिंग इमेज जो है एमआरआई, एमआरआई में पूछ ले कि कल को कौन सी तरंगे इस्तेमाल होती हैं, तो यहाँ पे याद रखिएगा रेडियो वेव्स का इस्तेमाल किया जाता है। अब ये रेडियो वेव्स जो हैं वो कैसी हैं, मैग्नेटिक पावर रखने वाली रेडियो वेव्स होती हैं। अब मैग्नेटिक पावर जो होती हैं, ठीक है, मैग्नेटिक पावर जो होती हैं, मैग्नेटिक पावर इनमें होने के कारण ही अगर आप कभी भी एमआरआई कराने जाते हो तो एमआरआई कराने से पहले लोहे के छल्ले, बेल्ट, ये सब जो होता है ये क्या कराया जाता है, उतरवा दिया जाता है। क्यों? क्योंकि मैग्नेट की तरह ये अपनी ओर क्या करते हैं, धातुओं को आकर्षित कर लेती है, इसलिए ऐसा होता है। क्लियर है?
बीएसएससी का एग्जाम बालक हमें नहीं पता है, ये आप अपने गुरुओं से पूछिए जो बीएसएससी में पढ़ाते हैं। अगला सवाल है, लिखा है डॉक्टरों द्वारा रोगी व्यक्ति के पेट के आंतरिक परीक्षा हेतु जो प्रयुक्त अंतर्दर्शी है वो किसके लिए इस्तेमाल होता है? यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होता है, सभी लोग बताओ आंसर। खोल, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, good good performance, good performance, बहुत अच्छे मेरे लाल। बताओ जल्दी जल्दी आंसर बताने को। हाँ, typhoid dot IgG IgGM, IgG IgM होता है। ये बच्चा केवल टाइफाइड में नहीं होता है, ये तुम्हारी इम्यूनिटी को दर्शाता है। ये भैया चाहे जो फीवर टेस्ट कराओगे, डेंगू कराओगे, उसमें भी आईजीजी आईजीएम होता है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर बात करें तो ये दोनों होता है। तो यहाँ पे अगर देखें तो कह रहा है कि डॉक्टरों द्वारा रोगी के पेट में आंतरिक परीक्षा हेतु प्रयुक्त अंतर्दर्शी कौन सा होता है? तो प्रयुक्त अंतर्दर्शी रिफ्लेक्शन होता है, स्केटरिंग होता है, रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है। इसका आंसर क्या होगा? जल्दी जल्दी यहाँ पे बात आंसर बताइए फटाफट। तो फटाफट आंसर आप लोग को बालक क्या करना है, बताना है। गुड परफॉर्मेंस, जल्दी जल्दी, तुम लोग बड़े धीमे धीमे चल रहे हो भाई। बहुत अच्छे। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर जो होगा वो क्या होगा? टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन जो होता है इसी सिद्धांत पे क्या करता है, काम करता है। तो यहाँ पे अगर देखें तो एक परीक्षा अंतर्देशी प्रकाश के, तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कला परिवर्धनशील भ्रूण की शुष्कन से रक्षा करती है? बताओ इसका आंसर भैया क्या होगा, जल्दी जल्दी बताओ। तो भ्रूण से रक्षा करती है, तो इसकी अगर बात करें तो इसका आंसर क्या होगा बताओ भैया। तो ऑप्शन है एमनियोन, ऑप्शन है एलांटोसिस, ऑप्शन है कोरियन, ऑप्शन है याल्क सैक। देखो इसके बारे में आप लोगों को थोड़ा मैं समझाता हूं और बताता भी हूं। यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पे इसका आंसर जो सही होगा वो बालक क्या आंसर सही होगा, सभी लोग आंसर बताइए। बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस सोनी कुमारी, जल्दी जल्दी आंसर बताने को, बहुत अच्छे, थैंक्स।
नाइस सेशन। अच्छा भैया, तो कहाँ चल दिए? देखो इसकी अगर बात करें एमनियन होता है ये आप लोगों में जब हम ग्रैंडुलर अपसेट पढ़ाएंगे आप लोगों में भी टॉपिक हैं, समझे। देखो बहुत लोगों को ये लग रहा होगा कि ये तो साइंस वाले टॉपिक हैं। देखो बच्चा, फंडामेंटल एनाटॉमी एक यूनिट है आप लोगों में, आ रही है नहीं आ रही है? आ रही है। फंडामेंटल जो फंडामेंटल एनाटॉमी की अगर हम बात करें तो उसी में ये टॉपिक आपके कवर किए जाते हैं। अब देखो एनाटॉमी जब चल रही है तो यहाँ पे कुछ एनाटॉमी के सवाल हैं, कुछ हमने डिजीज़ के सवाल सबसे ज़्यादा डाले। डिजीज़ आप लोगों में खूब पूछा जाता है, डिजीज़ से रिलेटेड सवाल होते हैं, उनके फर्स्ट एड से रिलेटेड सवाल होते हैं। यहाँ पे सारा का सारा, तो यहाँ पे अगर देखें नहीं बालक, तो यहाँ पे अगर देखें तो ये फंडामेंटल यूनिट्स में आता है। एमनियन की अगर बात करें तो एमनियन जो होता है ये क्या करता है, यहाँ पे इसी थैली के अंदर क्या होता है, प्रेगनेंसी के दौरान कोई बच्चा होता है, इसी थैली के अंदर कोई भी बच्चा होता है। अब यहाँ पे अगर देखें तो ये बच्चा भाई ठीक बच्चा होता है, ये बच्चा जो है इसको नमी देने का काम जो करती है एमनियन करती है। अगला सवाल है, लिखा एमनियोट एमनियोसेंटोसिस एक तरीका है जो बताता है, किसको बताता है? एमनियोसेंटोसिस की अगर बात करें तो ये कौन से तरीके को बताता है, ये सवाल आप लोगों से पूछा जा रहा। बहुत अच्छे। एमनियोसेंटोसिस, एमनियोसेंटोसिस क्या तरीका बताता है बताओ भैया। एमनियोसेंटोसिस की अगर बात करें तो ये किसको डिफाइन करता है? बहुत अच्छे, जल्दी जल्दी बताओ। तो यहाँ पे अगर देखें एमनियोसेंटोसिस जो होता है, एमनियोसेंटोसिस कह रहा फोइटल सेक्स यानी कि भ्रूण के लिंग को बताने का काम करता है। दूसरा सवाल ये कह रहा है कि भ्रूण के लिंग को बताता है, या कह रहा kind of amino acid, amino acid के प्रकार को बताता है, और आपसे कह रहा प्रोटीन में अमीनो एसिड के अनुक्रम को, टाइप ऑफ हार्मोन्स को। यहाँ पर अगर देखें तो इसका आंसर जो होगा वो बच्चा क्या होगा, ये बच्चा भ्रूण के लिंग की बात करता है, यानी कि एमनियोसेंटोसिस जो तरीका होता है इसमें क्या होता है, पूर्व में किए जाने वाला एमनियोसेंटोसिस जांच जो होती है इसी से पता चल जाता है कि भ्रूण का लिंग क्या है। जो भारत में इस जांच को, यही जांच होती है, इस जांच को करना भी दंडनीय अपराध है और कराना भी दंडनीय अपराध है। इस जांच को भारत में नहीं कराया जाता है। समझ में आई बात? तो इस जांच पे भारत में अगर देखें तो पूर्ण रूप से क्या लगा हुआ है, बैन लगा हुआ है। बाकी अगर देशों में हम देखें तो क्या किया जाता है, इसको कराया जाता है। अगला सवाल है, डायलिसिस किससे संबंधित है? डायलिसिस किससे संबंधित है? Dialysis is related to लीवर से संबंधित है, किडनी से संबंधित है, आई से संबंधित है, ब्रेन से संबंधित है। तो डायलिसिस संबंधित है, किससे संबंधित है? फटा फटाफट इसका आंसर, फटाफट आंसर बताइए। बहुत अच्छे, प्रणाम भैया, प्रणाम आनंद बाबू, जल्दी जल्दी आंसर बताओ। ये तो बहुत ही आसान सवाल है। जब किसी को किडनी का डिसऑर्डर होता है तो डायलिसिस कराया जाता है। किडनी का डिसऑर्डर थायराइड के कारण हो सकता है, आयोडीन की अधिकता के कारण भी होता है, कमी के कारण भी होता है। दूसरी चीज़, किडनी का डिसऑर्डर जो होता है वो हमारी दिनचर्या के कारण भी बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। किडनी का सबसे अच्छा प्रिवेंशन yoga हो सकता है। किडनी है, लीवर है, इनका अगर सबसे अच्छा प्रिवेंशन का देखा जाए तो yoga हो सकता है। आगे जब हम क्लासेस लेंगे, अभी yoga की क्लासेस जब हम शुरू करेंगे तो yoga की क्लासेस में बताएंगे कौन सी क्रिया कहाँ फ़ायदा करती है और कौन सी क्रिया के कितने लाभ होते हैं, उस क्रिया को करने का तरीका क्या होता है। करके तो यहाँ डिजिटली हम नहीं दिखा पाएंगे, लेकिन क्या कहते हैं बता जरूर देंगे कि उसका तरीका क्या होता है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो डायलिसिस जो है वो कह रहा किससे संबंधित होता है, तो डायलिसिस अगर हम देखें तो किडनी से बेसिकली क्या होता है, संबंधित होता है। अगला सवाल क्या है, लिखा रक्षा अनुसंधान विकास संगठन ल्यूकोस्किन नामक एक औषधि विकसित किया है, इसका इस्तेमाल किसके उपचार में किया जाता है? तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस। ओहो, कोटि कोटि प्रणाम, जल्दी जल्दी बताओ। यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बालक क्या होगा, सभी लोग फटाफट आंसर बताने को कह रहा है कि रक्षा अनुसंधान विकास संगठन ने ल्यूकोस्किन नामक एक औषधि विकसित की है, इसका इस्तेमाल किसके उपचार के लिए किया जाता है? तो यहाँ पे अगर देखें तो किसके उपचार के लिए, the defence research development organisation is developed a drug named of Leucoskin is being used in treatment of leukaemia के लिए, ल्यूकोडर्मा में, या लंग्स कैंसर में, या लिकोरिया में। लिकोरिया तो आप सब लोग को पता होगा ना, लिकोरिया कैसी समस्या होती किसी को पता है? तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर भैया क्या होगा? गुड परफॉर्मेंस, बहुत अच्छे। राखी सोनपुर, जल्दी जल्दी बताओ आंसर। बहुत अच्छे मेरे लाल, इच्छाधारी नागिन नहीं, इच्छा प्यारी नागिन। ये देखो प्यारी नागिन कब से बन गई। यहाँ पे ए ऑप्शन नहीं होगा। ल्यूकेमिया जो आप बता रहे हो ल्यूकेमिया बच्चा ब्लड कैंसर होता है। किसको कहा जाता है? ब्लड कैंसर जो होता है इसको हम लोग ल्यूकेमिया कहते हैं। क्या कहते हैं? इसको ल्यूकेमिया कहते हैं। ल्यूकोडर्मा, ल्यूकोडर्मा की अगर बात करें तो ये इसके लिए, क्योंकि साफ साफ इसने लिखा है, क्या लिखा है? लिखा रक्षा अनुसंधान नामक ल्यूको स्किन नामक एक औषधि विकसित की है, इसका इस्तेमाल उपचार किया जाता है। अब यहाँ पे अगर देखो तो इंग्लिश वाला जरा पढ़ो, ल्यूको स्किन लिखा है, ठीक है, ल्यूको स्किन लिखा, और डर्मा शब्द आपको पता होगा स्टडी ऑफ स्किन की जब हम बात करते हैं, यानी कि स्किन का स्टडी किसमें होता है, तो स्किन का स्टडी किया जाता है डर्मेटोलॉजी में। किसमें होता है? डर्मेटोलॉजी में। अब डर्मेटोलॉजी जो शब्द है, यहाँ पे अगर डर्म शब्द, डर्मेटो गलत हो गया, स्पेलिंग गलत हो गया, डर्मेटो की स्पेलिंग गलत हो गया भाई, दोबारा लिख देते हैं। तो यहाँ पे अगर देखें तो डर्मेटोलॉजी क्या होता है? डर्मेटोलॉजी। तो डर्मेटोलॉजी की जब हम बात करते हैं ये होगा। अब यहाँ से आप इतना शब्द निकाल लो, डर्म। जितनी भी आप क्रीम खरीद के लाते हो, अगर स्किन वाली क्रीम होती है उसको भी कहते हैं ल्यूकोडर्म, फलाने डर्म, ढिमाके डर्म, यही सब डर्म लिखा होता है। डर्म से इस बात को आइडेंटिफाई किया जाता है कि वो बच्चा स्किन से रिलेटेड है, यानी कि स्किन में क्या किया जाएगा, स्किन का इस्तेमाल, स्किन पे इस्तेमाल किया जाएगा। तो यहाँ पे अगर देखें तो डर्म जो है वो स्किन से रिलेटेड हो जाएगा। दूसरी सबसे खास बात क्या हो गई, दूसरी सबसे खास बात यह है कि यहाँ पे अगर हम देखें तो रक्षा अनुसंधान विकास जो ल्यूको स्किन है, इसने डीआरडीओ के द्वारा ये डेवलप किया गया, तो यहाँ पे ल्यूकोडर्मा हो जाएगा। ठीक है, समझ में आई बात, बहुत अच्छे, यस सर, बिल्कुल बहुत अच्छे। अगला सवाल है, लिखा आयुर्विज्ञान के इतिहास में निम्नलिखित में से चार युगांतरकारी घटनाओं में से सर्वप्रथम कौन सी है? आयुर्विज्ञान के इतिहास में अगर हम देखें तो चार युगांतरकारी घटनाएं हैं, उन चार युगांतरकारी घटनाओं में से एक ये भी है। कह रहा है ऑरेंज, ऑरेंज ट्रांसप्लांट, ऑरेंज लिख दिया, ऑरेंज नहीं होना चाहिए, ये गड़बड़ लिख गया, प्रिंट गलत हो गया। जब देखो भाई इसको हम सही कर देते हैं, तो यहाँ पे इसको थोड़ा सही करने का प्रयास किया जाता है, तो इसको हम लोग करेंगे सही करके। ऑरेंज लिखा है, ऑरेंज की जगह कह रहा है होना चाहिए आर्गन ट्रांसप्लांट। क्या होना चाहिए? आर्गन। ठीक, तो यहाँ पे आर्गन ट्रांसप्लांट हो जाएगा। तो कह रहा है organ transplant, bypass surgery, test tube baby या प्लास्टिक सर्जरी, इनमें से सही जवाब क्या होगा? मेरठ का छोरा, गुड इवनिंग भैया, बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। तो यहाँ पे चार युगांतरकारी घटनाओं में से अगर हम देखें तो यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा? जल्दी जल्दी इसका आंसर बताइए।
बहुत अच्छे। तो यहाँ पे अगर देखें, बहुत अच्छे, गुड इवनिंग हो गया। जल्दी जल्दी बताओ भैया आंसर। तो आंसर की अगर बात करें तो आंसर इसका बाबू का होगा? इसके आंसर की अगर बात करें तो देखो बहुत लोगों को ये लगता होगा इसका आंसर प्लास्टिक सर्जरी होगा, लेकिन प्लास्टिक सर्जरी आंसर नहीं लगाना है, प्लास्टिक सर्जरी आंसर होगा भी नहीं। इसके आंसर की अगर हम बात करें तो इसका आंसर होगा सॉरी यानी कि बाईपास सर्जरी कह रहे हैं, इसका आंसर प्लास्टिक सर्जरी होगा। हम आंसर बोल रहे हैं लेकिन तुम्हारे ऑप्शन की जगह अपना ऑप्शन, तो सॉरी माफ़ी चाहते हैं, ध्यान से सुन लीजिए, फिर से बता देते हैं। यानी कि सबसे पुरानी चिकित्सा पद्धति की जब हम बात करते हैं तो सबसे पुरानी चिकित्सा पद्धति में प्लास्टिक सर्जरी आती है। भारत में अगर हम देखें, भारत में अगर हम देखें तो भारत में इसके जो प्रमाण मिलते हैं वो बच्चा पाँचवीं शताब्दी में प्रमाण मिलते हैं। इसके बाद पाँचवीं शताब्दी के बाद दुनिया में अगर कहीं पे सबसे पहले प्लास्टिक सर्जरी का इस्तेमाल किया गया तो वो कहाँ पे इस्तेमाल प्लास्टिक सर्जरी का किया गया? तो दुनिया में सबसे पहले ब्रिटेन में प्लास्टिक सर्जरी का इस्तेमाल किया गया था। वो भी ब्रिटेन में कब इस्तेमाल किया गया? तो ब्रिटेन में इस्तेमाल किया गया था सत्रह सौ चौरानवे में। कब इस्तेमाल किया गया? सत्रह सौ चौरानवे, यानी कि सत्रहवीं शताब्दी में। कौन सी? सत्रहवीं, सेवनटीन्थ सेंचुरी जो थी तब ब्रिटेन ने इसका इस्तेमाल किया। लेकिन इंडिया की, भारत की अगर बात करें, भारत को सबसे पुरानी सभ्यता में से एक क्यों माना जाता है? आज तो इतना कलयुग, घोर कलयुग की पराकाष्ठा है कि लोग भारत को गाली देते हैं। वैसे पहले का कल्चर ये हुआ करता था कि जो जितनी पुरानी सभ्यता होती थी उसकी मान्यता उतनी होती थी, वहाँ दूर दूर से लोग उसे देखने आते थे, सब कुछ उसी को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी दिया जाता था। तो यहाँ पे देखें तो इसका सही जवाब क्या है? तो इसका सही जवाब है पाँचवीं शताब्दी। बालक ऑफलाइन गुरुजी नहीं पढ़ाते हैं, गुरुजी ओनली फॉर अड्डा 24/7 पर पढ़ाते हैं, वो भी ऑनलाइन। समझे भैया? अगला सवाल देखो, यहीं पर आप लोगों को इतना अच्छे से पढ़ाएंगे, इतनी मेहनत से पढ़ाएंगे, इतना अच्छे से पढ़ाएंगे कि यह STET 2024 का सपना देखने वाले जितने भी बालक हैं उनके सपने को पूरा करेगा बिहार अड्डा 24/7। केवल और केवल हमारा ही सब्जेक्ट नहीं, इस बार बहुत तगड़ी प्लानिंग किया गया है बिहार अड्डा 24/7 की तरफ से कि जितने बालक जुड़े 100% रिजल्ट पे इस बार हम लोग काम कर रहे हैं। तो आप सब लोग जरूर से जरूर समय रहते क्या कहते हैं मेहनत करना शुरू कर दीजिए। जिनका एक नंबर से आधे नंबर से रह गया था, वो भी क्या कहते हैं, मेहनत करना शुरू कर दीजिए। इस बार आपको एक और बात बताना चाहते हैं, पिछली बार जो क्लास का टाइमिंग था वो 11 बजे से हमारा क्लास का टाइमिंग था। आप लोगों के पास बहुत बच्चे शिकायत करते थे, गुरुजी मेरा ऑफिस होता है, कोई कहता था गुरुजी हमारा ये काम होता है। हमने सबकी शिकायतों को मद्देनज़र रखते हुए इस बार 9 से 11 क्लास शुरू की। आप दिन के काम निपटा लो, आप क्या ऑफिस भी हो लो, आप अच्छे से क्या करें, खाना भी बना खा लो अच्छे से। जब आप शाम को बिल्कुल 9 बजे आप बिस्तर पे बैठें तो कॉपी किताब लेकर बैठें और गुरुजी के साथ आप मेहनत करना शुरू कर दीजिए, मेहनत करना शुरू कर दीजिए। हम भी आपके साथ ताबड़तोड़ मेहनत करेंगे, आप भी मेहनत करिए तो निश्चित रूप से इस बार हम लोग सफल होंगे। निश्चित रूप से हम सबका मिशन जो होगा वो क्या होगा, सफल होगा। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर भैया क्या होगा, लिखा शल्य क्रिया में आर्थोप्लास्टी क्या होता है। आर्थोप्लास्टी, बहुत अच्छे, धन्यवाद बालक। लेकिन अब यहीं से डेडिकेशन बना लो, अच्छे से हम लोग को पढ़ना है और पेपर को क्या करना है, पास करना है। ये मिशन क्या कहते हैं इस बार चलना है, यानी कि शून्य से शिक्षक तक का सफ़र हम लोग को तय करना है और इसमें हम सब लोग क्या करेंगे, साथ में मेहनत करेंगे। तो चलिए फटाफट आंसर बताइए, शल्य क्रिया में आर्थोप्लास्टी क्या होता है। आर्थियो, आर्थोप्लास्टी की अगर हम बात करें तो आर्थोप्लास्टी शल्य क्रिया में क्या होता है, सभी लोग इसका बालक आंसर फटाफट बताने को। बहुत अच्छे, आर्थोप्लास्टी बहुत आसान सा सवाल है, बहुत आसान सवाल है। गुर्दा रिप्लेसमेंट, गुर्दा नहीं तो सीधे बता दो मुर्दा रिप्लेसमेंट, मुर्दा को ही रिप्लेस कर दिया जाता है, जिंदा कर दिया जाता है। गुर्दा मुर्दा नहीं होता है, हिप जॉइंट रिप्लेसमेंट होता है। यहाँ पे लिखा आर्थो, कितनी बार बताया हूँ, ध्यान दो बच्चा। जब आपसे पूछा जाता ऑस्टियो, ऑस्टियो शब्द ऑस्टियोलॉजी लिखा होता है तो हम कहते हैं स्टडी ऑफ बोन, यानी कि हड्डियों का अध्ययन होता है, तो हड्डियों से ये जुड़ जुड़ जाता है। और अगर आपको लिखा हो आर्थोलॉजी, आर्थोलॉजी अगर लिखा हो तो क्या होगा, आर्थोलॉजी की अगर बात करें तो इसमें आता है स्टडी ऑफ बोन डिजीज, यानी कि अगर हम बात करें तो हड्डियों की बीमारियों का जो अध्ययन होता है वो बच्चा क्या कहलाता है, वो कहलाता है आर्थोलॉजी। तो आर्थो शब्द जो है ये भी हड्डियों से ही रिलेट करता है। गुड़िया देवी जी बताओ क्या कहना चाहती हो? हाँ हाँ तो यहाँ पे अगर ओहो, यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर भैया का होगा, बिल्कुल बच्चा, तो यहाँ पे इसको हटा ही दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यहाँ पे अगर बात करें, चलो गुर्दा रिप्लेसमेंट नहीं होगा। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर भैया क्या होगा, तो इसके आंसर की अगर बात करें तो इसका आंसर जो सही होगा वो क्या सही होगा, वो सही होगा hip joint replacement is the correct answer. अगला सवाल है लिथोट्रिप्सी क्या है? लिथोट्रिप्सी क्या है? ये देखो मजे ले लिए आप लोग हैं। नहीं ये कल कहाँ हुआ था, पुराना क्वेश्चन थोड़ी करा देंगे, ये कल कोई क्वेश्चन नहीं हुआ था। लिखा लिथोट्रिप्सी, कल कहाँ लिथोट्रिप्सी हुआ था? <laughs> तो बताओ इसका आंसर, लिथोट्रिप्सी क्या होता है? Art of writing on stone, पत्थर यानी कि पत्थर पर लिखने की कला को लिथोट्रिप्सी कहा जाता है। Breaking kidney stone by rays, यानी कि गुर्दे की पथरी को किरणों से तोड़ना, या determining of rocks through carbon, carbon विधि के द्वारा पत्थरों की आयु को ज्ञात करना। Polishing stone for home uses, यानी कि जो घर में इस्तेमाल होने वाले स्टोन्स हैं उनको पॉलिश करना, तराशना। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बाबू का होगा, बहुत अच्छे बहुत अच्छे मेरे बालक, मेरी इच्छा प्यारी नागिन, ये देखो इच्छा प्यारी नागिन लिखी, सुधार लो नाम बालक, समझे। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा, इसके आंसर की अगर बात करें तो इसका आंसर होगा breaking kidney by kidney stones by rays. आप अक्सर करके ये सुनते होंगे, गांव के लोग कहते हैं भैया पथरी हुआ है तो टेंशन ना लो, परेशान ना हो, रो ना, डॉक्टर के पास वहाँ चले जाए ना। वो क्या करता, किरणों दूरबीन से क्या करता, पथरी तोड़ देता। दूरबीन उर्बीन कुछ नहीं होता है, ये क्या होता है, इसकी अगर बात करें तो दूरबीन नहीं रेज होती हैं। रेज से किरणों के, के द्वारा क्या किया जाता है, पथरी को तोड़ दिया जाता है, समझे। तो यहाँ पे अगर देखें तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा, breaking kidney stones by rays. अगला सवाल क्या है, लिखा है मलेरिया निदान हेतु आर्थीटर नामक औषधि, यानी कि कौन आर्थीटर नामक औषधि प्राप्त होती है। आर्थीटर नामक औषधि किससे प्राप्त होती है बाबू? बहुत अच्छे सर, मेरा नाम सुरुचि सिंह है। अच्छा, गुड परफॉर्मेंस देवी जी, सुरुचि। तो यहाँ पे लिखा मलेरिया निदान हेतु आर्थीटर नाम की औषधि प्राप्त होती है। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी बताओ।
बोलो मेरे लाल। सेफ म्यूजिक, जल्दी जल्दी। यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बालक का होगा। बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस। कुर्ती का मतलब ये कौन सी व्यथा बता रहे हो भैया? हैं भैया, ये सब नहीं सोचना है, ये तो वो वाला बात हो गया। हाँ, बीज वाला सही जवाब होगा। क्या होगा? ये एक बीजीय पौधा है, पौधे से प्राप्त किया जाता है आर्थीटर। वैसे अगर यहाँ पे देखें, हाँ एक बीजीय पौधा। अब देखो रंजन बाबू कह रहे हैं कुर्थी का दाल खाए हैं इसलिए सब ठीक जाता है। भैया निर्मल बाबा, सॉरी बाबा के किसी चेले हो क्या? क्योंकि कुछ बाबा कहते हैं तुम्हारे जीवन में ये व्यथा चल रही, इसकी दाल खाओ इससे काम निकल पड़ेगा। तो भैया दाल खाने से काम निकले तो हम दाल भात चोखा ही चौबीस घंटे खाते रहें। हम आपको बिना पढ़ाए क्या कहते हैं पढ़ा दें, और आप क्या कहते हैं बिना पढ़े स्टेट पास हो जाओ। ठीक है भैया, मेहनत करो मेहनत। अगला सवाल है, लिखा है कि लौंग एक मसाला पौधे के किस भाग से प्राप्त किया जा प्राप्त होता है? सभी लोग इसका आंसर बताओ जल्दी जल्दी। बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस। कुर्थी एक सब्जी होता है, सब्जी बनता है, कुर्थी का छिया होता है, ये तो मैं भी जानता हूँ। तो लिखा लौंग एक मसाला पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? लौंग फ्रूट से, स्टेम से, रूट से, फ्लावर बड से। तो लौंग का अगर बात करें बाबू, बहुत अच्छे, जल्दी जल्दी आंसर बताओ, दाल भात चोखा बाद में खा लेना। तो यहाँ पे अगर देखें तो कह रहा है कि लौंग एक मसाला पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? तो लौंग एक मसाला पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? तो लौंग एक मसाला पौधे फ्रूट से, स्टेम से, या क्या कहते हैं रूट से, या फ्लावर बड से। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर भैया क्या होगा? तो इसके आंसर की अगर हम बात करें तो इसका आंसर होगा फ्रूट से। किससे? फ्रूट से। फ्रूट यानी कि फल से इस्तेमाल किया, फल नहीं होगा, हमसे भी गलती हो गया। यह बच्चा फ्लावर बड होगा। क्या होगा? फ्लावर बड। क्या होगा? फ्ला, फ्लावर बड, फ्लावर बड फूल होता है। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा सच्चा फल नहीं है? बताओ भैया, सच्चा हो पर, पर झूठा ना हो। निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा है जो सच्चा फल नहीं है? तो सच्चा फल की अगर बात करें तो कौन सा सच्चा फल नहीं है? फ्लावर होता है। अच्छा, एक चीज़ ये बताओ आप लोग कि जो क्या कहते हैं लौंग का तेल होता है, लौंग के तेल की अगर बात करें तो तेल जो होता है उसको क्या कहा जाता है?
बहुत अच्छे। तो सच्चा फल की अगर बात करें, नहीं है, कह रहा झूठा फल है, अगर सच्चा नहीं है तो झूठा है। झूठा है कौन है? तो यहाँ पे अगर देखें तो एप्पल है। क्या है बच्चा? एप्पल है, एप्पल। अगला सवाल, हेलोफाइट्स अच्छी वृद्धि करते हैं, किसमें वृद्धि करते हैं? एसिडिक सॉइल में या कोल्ड सॉइल में या क्या कहते हैं सॉइल कंटेनिंग कैल्शियम में या सॉइल कंटेनिंग या स्लाइन सॉइल में। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा बालक, जल्दी जल्दी बताओ आंसर। हेलोफाइट्स जो होते हैं वो वृद्धि करते हैं, किसमें वृद्धि करते हैं बताओ बालक जल्दी जल्दी। हेलोफाइट्स अच्छी वृद्धि करते हैं, किसमें अच्छी वृद्धि करते हैं? तो लिखा एसिडिक सॉइल में, कोल्ड सॉइल में, सॉइल कंटेनिंग कैल्शियम में, स्लाइन सॉइल में। तो यहाँ पे हेलोफाइट्स अच्छी वृद्धि करते हैं, किसमें अच्छी वृद्धि करते हैं, ये सवाल आप लोगों से पूछा जा रहा है। तो acidic soil, cold soil, halophytes, जल्दी जल्दी, बहुत अच्छे। स्लाइन सॉइल क्या होगा बच्चा? स्लाइन सॉइल, स्लाइन सॉइल जो होती है, वैसे आपको बता दें अगर कोई स्लाइन सॉइल है जहाँ पे लवणता सबसे अधिक होती है, वहाँ पे केवल स्पेसिफिक पौधे ही क्या कर सकते हैं, ग्रोथ कर सकते हैं। वैसे वहाँ पे सभी पौधे, यानी कि ऐसे पौधे जो नॉर्मल सिचुएशन में सर्वाइवल जिनका हो, ऐसे पौधे वहाँ पर सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। उनके लिए सर्वाइवल में थोड़ी क्या होती हैं, चुनौतियाँ होती हैं। क्लियर है? तो यहाँ पे अगर हम देखें तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, स्लाइन सॉइल हो जाएगा। अगला सवाल है, एक पेड़ के पास हमेशा निम्न में से कौन होता है? बताओ भैया, एक पेड़ के पास हमेशा निम्न में से कौन होता है? तो बताओ इसका आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी बताओ, क्या कौन होता है भाई? एक पेड़ के पास हमेशा निम्न में से कौन होता है? तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बाबू का होगा, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी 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 जल्दी। बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस, गुड परफॉर्मेंस बालक, वेरी वेरी गुड परफॉर्मेंस।
तो बताओ आंसर। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा? आकांक्षा बताओ, आज आकांक्षा बड़ा धीमे धीमे चल रही हो देवी जी, हैं? एक पौधे के पास हमेशा क्या होगा, तो कुछ भी हो या ना हो उसके रूट जरूर होंगे। अगर रूट उसमें नहीं होते हैं तो पौधा भी कभी भी क्या क्या होगा, अच्छे से मतलब क्या ग्रोथ नहीं कर सकता है। तो रूट का होना उस पौधे में बहुत ज़रूरी है। अगला सवाल है, कौन सा पदार्थ वृक्ष से प्राप्त किया जाता है? वृक्ष से प्राप्त किया जाता है कौन सा प्राप्त, कौन सा पौधा, कौन सा पदार्थ है? लिखा है हींग, शिलाजीत, ठीक, या सुहागा, या नन ऑफ द एबव। तो यहाँ पे अगर देखें तो कौन सा ऐसा है जो पौधे से प्राप्त किया जाता है? गुरुजी में से क्या निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ वृक्ष से पदा प्राप्त किया जाता है? सर हमने बता दिया था, आपने नहीं देखा सर। अच्छा देवी जी आप बताओ। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? जल्दी जल्दी बालक लोग बताने को, बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस। यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? हींग। आप सबको पता होना चाहिए कि हींग जो होती है ये एक एजेंट का भी काम करती है। दूसरी चीज, ये सौंफ की प्रजाति का है। किस प्रजाति का है? सौंफ की प्रजाति का। और हींग की अगर हम बात करें तो हींग और सौंफ मुख्य रूप से ईरानी पौधा है। कहाँ का पौधा है? ईरानी पौधा है। ईरान में सबसे ज़्यादा ये सब पाया जाता है। वैसे हींग की अगर बात करें तो इस वक्त अफगानिस्तान में भी हींग होता है। कहाँ होता है? अफगानिस्तान में। हाँ, अगला सवाल लिखा है हींग प्राप्त की जाती है, किससे प्राप्त की जाती है? बताओ भैया इसका आंसर क्या होगा? हींग प्राप्त की जाती है, किससे प्राप्त की जाती है? एग्जीक्यूशन फ्रॉम द स्टेम, तने के से स्राव, एक्सट्रैक्शन फ्रॉम द रूट, जड़ों के जड़ों के निष्कर्षण से, एक्सट्रैक्शन फ्रॉम द फ्रूट, फले फलों के निष्कर्षण से, एक्सट्रैक्शन फ्रॉम द लीव्स, पत्तियों के से निष्कर्षण होता है। तो बताओ यहाँ पे आंसर वाला क्या होगा? जल्दी जल्दी, गुड परफॉर्मेंस।
बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस, बहुत अच्छे। या तो तोड़ दो या तो छोड़ दो। अच्छा भैया, नहीं तोड़ेंगे ही, छोड़ेंगे नहीं। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बालक क्या होगा? ना ना नहीं भैया, आकांक्षा गड़बड़। हींग जो होता है ये पत्तों वत्तों से, फलों से नहीं प्राप्त होता, अफीम नहीं है ये बच्चा, जड़ों से निकाली जाती। किससे निकाली जाती है? हींग की अगर बात करें तो ये क्या होता है? जड़ों से निकलता है। ये एक प्रकार का क्या होता है? रेजिन होता है। क्या होता है? एक प्रकार का रेजिन होता है। और अगर हम देखें तो ये क्या होता है? अगर हम देखें तो इसमें एंटीऑक्सीडेंट सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। सबसे ज़्यादा अगर किसी में एंटीऑक्सीडेंट हैं तो हींग ही होता है जिसमें सबसे ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। दूसरी सबसे खास बात, जड़ों में ये रेजिन निकलता है और रेजिन निकलने के कारण क्या होता है, उसी से इसको क्या करते हैं, प्राप्त करते हैं। बहुत अच्छा, हाँ अफीम होता है जो अधपके फलों से प्राप्त होता है। अगला सवाल है, क्या सवाल है? लिखा माइकोराइजा एक सहजीवी प्रबंधन है। Mycorrhiza is a symbiotic association between algae और plants, algae and fungi, fungi and plant, blue green algae and fungi. तो यहाँ पे माइकोराइजा की अगर हम बात करें तो माइकोराइजा जो होते हैं यह सहजीवी कहलाते हैं। किसके कहलाते हैं बताओ भैया, इसका आंसर क्या होगा? तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब क्या होगा बताओ भाई। ओ हो हो, गुड परफॉर्मेंस, बहुत अच्छे ना आकांक्षा देवी जी। आज आपने कौन सी दाल खा लिया है जो आज सब सवाल गलत हो रहा है? कौन सा दाल खाया है जो सब सवाल गलत ही हो रहा है? इसका जो सही जवाब होगा वो फंगी एंड प्लांटी होगा। आपको बताएं, जो 95% इनका रेशियो जो ये मैच करते हैं वो प्लांटी के साथ मैच करते हैं। किसके साथ? प्लांटी के साथ। और फंगी के साथ थोड़ा कम मैच करते हैं। इनकी अगर बात करें तो थोड़ा सा इनमें बेसिक डिफरेंस क्या होता है, आप लोगों को यहीं पे एक चैप्टर पढ़ाएंगे न्यूट्रिएंट्स या न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन में हम आप लोगों को पढ़ाएंगे मिनरल्स के बारे में। मिनरल्स जो होते हैं, मिनरल्स की अगर बात करें तो जितने भी इस धरती पे ऐसे हैं जो जीवधारी हैं उनको सबको मिनरल्स की ज़रूरत होती है। मिनरल्स नहीं श्योर नहीं, गलत है, ठीक है, सुन लो, गलत है, हम बता रहे हैं, हम बता रहे हैं वो भी सही, वही सही। तो यहाँ पर क्या होता है, जितने भी जीव होते हैं सबको मिनरल्स की ज़रूरत होती है। मिनरल्स में भी एनर्जी नहीं होता, सबसे ज़्यादा पानी से मिलते हैं। इनकी अगर बात करें, केवल डिफरेंस इनमें इतना होता है कि इनमें मिनरल्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं। क्या होते हैं, मिनरल्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं। अगला सवाल क्या है भैया, बोलो। अगला सवाल की ओर चलते हैं। लिखा है कौन सा तत्व सूक्ष्म पोषक नहीं है? बताओ भैया, सूक्ष्म पोषक नहीं है। बहुत अच्छे, ये हल्का सा, ओहो हे भगवान, सुधर जा बेटा। तो यहाँ पे अगर देखें कौन सा कह रहा सूक्ष्म पोषक नहीं होता है, माइक्रो एलिमेंट की अगर बात करें तो कौन सा नहीं है, बताओ, बताओ आंसर। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, जल्दी जल्दी आंसर बताने को। यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा बालक, तुम लोग सुस्त पड़ गए, आंसर क्यों नहीं आ रहा है भाई, जल्दी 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 बताने को, आंसर क्यों नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी आंसर बताओ। बहुत अच्छे, कह रहा सूक्ष्म नहीं, माइक्रो नहीं है, माइक्रो नहीं यानी कि माइको है, दीर्घ सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है मैग्नीशियम की। किसकी भैया, मैग्नीशियम की। मैग्नीशियम बच्चा दीर्घ होता है, लघु नहीं होता है। क्या होता है, ये दीर्घ होता है। लघु की अगर बात करें तो ये लघु की श्रेणी में नहीं आता है। किसकी श्रेणी में आता है, दीर्घ की श्रेणी में आता है, ना कि लघु की श्रेणी में। क्लियर है बालक? अगला सवाल, अगला सवाल है, लिखा है कि एक ही पौधे में एक पुष्प के परागकोश से पराग कण का उसी पौधे के दूसरे पुष्प की वर्तिकाग्र में स्थानांतरण कहलाता है। क्या कहलाता है, बताओ भैया आंसर। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी फटाफट आंसर बताइए फटाफट। बहुत अच्छे गुरुजी बोल रहे हैं गुरुजी, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, जल्दी जल्दी फटाफट आंसर बताने को। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा, हाँ हाँ बताओ आंसर जल्दी जल्दी बालक, सभी लोग, जितने लोग बालक जुड़े हैं वो सभी लोग थम्स अप करके क्या करना है, अपनी अपनी अटेंडेंस को लगा देना है, सभी लोगों को अटेंडेंस लगाना है। तो यहाँ पर अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा जीटिनोल गैमी। तो यहाँ पे अगर देखें जियोटेनोगैमी होता है, सजात पुष्पी जो होते हैं उसको कहा जाता है। इसमें भी बहुत लोग धोखा क्या करते हैं, खा जाते हैं। देखो पुष्प के आधार पर रिप्रोडक्शन होता है, याद रखिएगा, पुष्प के आधार पर रिप्रोडक्शन होता है और जाति के आधार पर रिप्रोडक्शन होता है। जैसे ऐसा भी होता है डिफरेंट डिफरेंट जाति के क्या हो, मान लो लगे हों पौधे, अब हवा चलती तो हवा ये भरोसा नहीं हो सकता है गुड़हल का गेंदा पे पहुंच जाए, गेंदा वाला गुड़हल पे पहुंच जाए, तो नहीं होगा। जात सेम होनी चाहिए, पुष्प सेम होना चाहिए, वैरायटी सेम होनी चाहिए, तभी हो सकता, अदरवाइज नहीं हो सकता है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा जंगली गोभी से नहीं निकला है? कौन सा ऐसा है जो जंगली गोभी से भैया नहीं निकला है? बताओ आंसर। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस। तो यहाँ पे अगर देखें इसका आंसर बबुआ का होगा, हाँ हाँ जल्दी जल्दी बताने को आंसर बालक, बालक जल्दी जल्दी, बहुत अच्छे। हम्म, तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब क्या होगा? बहुत अच्छे रंजन बाबू। तो रंजन बाबू की अगर बात करें, जल्दी जल्दी फटाफट आंसर बताओ जोर लगा के। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे मेरे लाल। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? ब्रोकली है, फूल गोभी है, कोहराबी है। कोहराबी जो होती है जर्मन गोभी होती, जान लो भैया, जर्मन गोभी को कहा जाता कोहराबी। दूसरी सबसे खास बात ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे स्पेनिच पालक जो होता है, पालक की अगर बात करें तो ये बच्चा इसका श्रेणी में नहीं आता है, इसका श्रेणी में नहीं आता है। समझ में आया बात? तो यहाँ पे अगर देखें पालक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है देवदार, फर, स्प्रूच, लाच और सुरु सरू के प्रसिद्ध लकड़ी के पौधे कई पहाड़ी क्षेत्रों में व्यापक रूप से पाए जाते हैं। तो कौन से भैया बताओ आंसर। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? जल्दी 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 बालक।
जल्दी जल्दी करो भाई। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर जो होगा वो क्या होगा? इसके आंसर की अगर बात करें तो क्या होगा? ये बच्चा जो होते हैं ये जिम्नोस्पर्म की श्रेणी से आते हैं। किससे आते हैं? जिम्नोस्पर्म की श्रेणी से आते हैं। तो यहाँ पे अगर देखें जिम्नोस्पर्म, थोड़ा कुछ चीज़ें, एक सेकंड। तो यहाँ पे अगर देखें तो जिम्नोस्पर्म की श्रेणी से आते हैं। अगला सवाल बताओ भाई। अगला सवाल है, कुछ अलग सा सवाल है। लिखा है अतिशय मदिरापान के सेवन से कौन सा रोग होता है? यानी कि मदिरापान का सेवन अगर बहुत अधिक किया जाए तो रोग होने का खतरा रहता है। कौन सा रोग होने का खतरा रहता है? बी को बैक कीजिए। नहीं, अब बैक नहीं करेंगे भैया, जल्दी जल्दी बताओ। अतिशय मदिरापान अगर कोई व्यक्ति करता है तो कौन सा रोग होने का खतरा सबसे ज़्यादा बना रहता है? जल्दी जल्दी गुरुजी। हाँ, किताब में नहीं मिलेगा, गुरुजी से ही मिलेगा। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? बहुत अच्छे, जल्दी जल्दी बताओ। लास्ट में पांच क्वेश्चन अब कराएंगे, बस छोड़ देंगे। तो यहाँ पे अतिशय अगर मदिरापान अगर कोई करता है तो उसको लीवर सेरोसिस का खतरा सबसे ज़्यादा रहता है। यानी कि उसको अगर सबसे ज़्यादा कुछ होने का समस्या हो सकता है तो लीवर सेरोसिस हो सकता है। क्या हो सकता है? लीवर सेरोसिस हो सकता है। अगला सवाल है, अधिक रक्तस्राव है, बताओ भैया। आ बैक्टीरियल डिजीज होता है, एक जीव जीवाणु घटित रोग है। आ वायरल डिजीज है, एक विषाणु घटित रोग है। आ डिजीज कॉल्ड बाय पोल्यूशन एक प्रदूषण घटित रोग है। आ जेनेटिक डिसऑर्डर एक अनुवांशिक विकार है। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर भैया का होगा, बताओ भैया क्या है? अधिक रक्तस्राव की जब हम बात करते हैं तो अधिक रक्तस्राव अगर किसी व्यक्ति में होता है तो वो किस प्रकार का समस्या होता है? तो यहाँ पे समस्या की अगर बात करें तो ये क्या है? अब अधिक रक्तस्राव है तो जाहिर सी बात वो व्यक्ति हीमोफीलिया का शिकार है, और हीमोफीलिया का अगर शिकार होता है तो उसमें जेनेटिक डिसऑर्डर होते हैं, यानी कि हम कह सकते हैं क्या होता है, जीन में उसके क्या आ जाता है, डिसऑर्डर आ जाता है। किसमें डिसऑर्डर आता है बाबू? तो जीन में डिसऑर्डर आता है। किसमें आता है? जीन में डिसऑर्डर आ जाता है। क्लियर है भाई? अगला सवाल देखो, लिखा है एस्नोमिया किसे एस्नोमिया कहते हैं? एस्नोमिया कहते हैं किसको कहते हैं? Loss of the sense of taste, loss of the sense of smell. फटाफट बताओ एस्नोमिया किसको कहा जाता है? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे मेरे लल्ला, जल्दी जल्दी फटाफट, एक सेकेंड।
तो एस्नोमिया की अगर बात करें तो एस्नोमिया किसको कहा जाता है भाई? Anosmia, loss of the sense of smell. Smell को जब कोई सेंस करना लॉस कर दे तो वो एस्नोमिया का शिकार होता है। लिखा जो मनुष्य या नहीं समझ पाता है कि उसे भोजन करना रोक देना चाहिए, वो कौन से रोग से पीड़ित होता है? बताओ भैया, जिसको ये समझ ही नहीं आता है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे मेरे लल्ला। तो यहाँ पे अगर बात करें जिसको ये समझ नहीं आता है उसको क्या कहा जाता है, कौन सा डिसऑर्डर होता है? प्रीति, बहुत अच्छे। तो यहाँ पे अगर देखें, बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस। आकांक्षा, फिर वही गलती, फिर वही गलती आकांक्षा, फिर वही गलती किया तुमने, फिर वही गलती किया। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? गुड परफॉर्मेंस गुड़िया, बहुत अच्छी देवी जी। यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब क्या होगा? नहीं, चेक वेक करने से कुछ नहीं होता, ठीक है, नहीं तो यहाँ पे ये होगा एनोरेक्सिया नर्वोसा। अगला सवाल है, शरीर के जोड़ों में गठिया रोग निम्नलिखित में से किससे होता है? बताओ भैया, ये तुम्हारा लास्ट सवाल है, जल्दी जल्दी। ठीक है, हमारी भी सुनिए ना, जहाँ हमें कॉन्फिडेंस होता हम नहीं सुनते। चलो सुन लेंगे, देखेंगे, हम भी देखेंगे तो सुन लेंगे कल की क्लास में। ठीक है, कल की क्लास में सुनेंगे। बताओ, देवता लोग को भी देखिए सर। हाँ, देवता लोग को तो देखता ही हूँ सुबह से लेकर शाम तक। बताओ जल्दी जल्दी। तो यहाँ पे अगर देखें, यहाँ पे सवाल क्या है, लिखा है जोड़ों में गठिया रोग निम्नलिखित में से किसके जमाव के कारण होता है? तो गठिया रोग जो होता है ये बाबू किसके जमाव के कारण होता है? तो गठिया रोग यूरिक एसिड के जमाव के कारण होता है। किसके कारण? यूरिक एसिड जो होता है वो जब जम जाता है तभी इंसान को क्या होता है, गठिया होता है। और अब आज की क्लास में हम लोग यहीं तक रखेंगे। आप लोगों को ये कुछ बातें बता देते हैं जो बहुत महत्वपूर्ण है। ये क्लास जो है वो आप लोगों को रेगुलर 9 से 11 पीएम पे ये रोज़ चलती है, तो आप सभी लोग इस टाइमिंग को अपने पास नोट कर लीजिए। 9 से 11 ये क्लास आपको रोज़ मिलेगी। रोज़ क्या कहते हैं यहाँ पे आपके साथ लेकर हम प्रेजेंट होंगे।
जितने लोग हमारे साथ जुड़ते हैं, बिना कहे थम्सअप वाला बटन दबाना है, ताकि आप अपने अटेंडेंस को क्या कर सको, अच्छे से लगा सको, आपकी अटेंडेंस अच्छे से पंच हो सके। इसके साथ साथ आपको शेयर का बटन भी दबाना है, यानी कि शेयर का बटन ज़रूर दबा देना है। तो शेयर का बटन दबा के ही रखना है आप सभी लोगों को। इसके साथ साथ कमेंट भी आप लोगों को करना है कि आपको क्लास कैसी लगी। जितने लोगों को कुछ दिक्कत रह जाती है, जैसे अभी एक बालक हमसे कह रहे थे, सर हमें सपोर्ट का नंबर दीजिए। अब चलती क्लास में सपोर्ट का नंबर नहीं दिया जा सकता है, ठीक है, हाँ चेक करेंगे, बिल्कुल चेक करेंगे। तो चलती क्लास में आप अगर मैसेज ड्राफ्ट करते ड्राफ्ट करते ड्राफ्ट करते हो तो बाद में उसको देख के रिप्लाई कर देते हैं, कमेंट कर देते हैं, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। हम्म, कोई बात नहीं, मजबूत हो जाओगे। और चैनल पे जितने बालक नए जुड़ रहे हैं वो सब्सक्राइब कर लें। जल्द ही आप लोगों के लिए थ्योरी का क्लास भी शुरू हो जाएगा और थ्योरी के क्लास के साथ साथ आपको प्रैक्टिस जो होगा वो 9 से 11 में प्रैक्टिस मिलेगा। आप लोगों के जल्द ही मैं yoga से संबंधित सवाल कराने वाला हूं, तो आप सब लोग जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्या हो जाइए, जुड़ जाइए, ताकि किसी का भी नुकसान ना होने पाए। तो चलिए अब हम लोग मिलेंगे ब्रेक के बाद, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। बहुत बहुत thank you, all the best. सब लोग स्वस्थ रहो, मस्त रहो, खुश रहो, खुशहाल हो। गुड नाइट सभी लोगों को, शुभ रात्रि। सब लोग को अच्छी नींद आए, सब लोग अच्छे से मौज से सो।